लास्ट 25 मिनट्स में 122 पेज व्यू गया है। आठ लोगों ने हमारे प्रोडक्ट पेज पे विजिट करके प्रोडक्ट को देखा है। दो लोगों ने ऐड टू कार्ट किया है और सेल हमारी आ चुकी है। एक घंटे पहले ये डेटा अपडेट हुआ था। तो अभी हो गए हैं शाम के सवा सात और मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार सेल कितनी आई है। तो यहाँ पर दिखा रहा है किचन हेल्प ऑनलाइन में इवेंट्स। पहले इस पेज को एक बार रिफ्रेश कर लिया जाए। ओके, ऑलराइट, सो यहाँ पर हम देख सकते हैं परचेज सेल्स आ चुकी हैं हमारे पास। लास्ट दो घंटे पहले ही अपडेट हुआ है और दो लोगों ने चेकआउट भी इनिशिएट किया। पेज व्यूज़ 136 अब हो चुके हैं, व्यू कंटेंट 11 हो गया और ऐड टू कार्ट तीन लोगों ने किया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रही है। क्या हम सिर्फ एक हज़ार रुपये एड बजट लगाकर dropshipping शुरू कर सकते हैं और क्या एड अप्रूव होने के फर्स्ट 24 घंटे में सेल्स निकाली जा सकती है? मैंने इस 24 घंटे dropshipping challenge को एक्सेप्ट किया है और देखते हैं कि एड अप्रूव होने के फर्स्ट 24 घंटे में कितनी सेल्स निकलती हैं, कितना प्रॉफिट जनरेट होता है वगैरह वगैरह। तो इस वीडियो में हम टोटल छह स्टेप्स में dropshipping business सेटअप करेंगे। मैं पूरा ए टू जेड आपको सिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि कैसे dropshipping शुरू करनी है। तो हमारा पहला स्टेप होगा प्रोडक्ट रिसर्च। प्रोडक्ट रिसर्च में आपको सबसे ज्यादा टाइम देना है। हमें एक विनिंग प्रोडक्ट ढूंढना होता है जिसकी सेल्स निकल सकती है। हमें क्या मालूम कौन सा प्रोडक्ट इंटरनेट पे ज्यादा बिक रहा है, किसकी ज्यादा डिमांड है। तो मैं आपको एक शानदार तरीका बताऊंगा जिससे आप विनिंग प्रोडक्ट अपना चूज कर पाओगे। अब प्रोडक्ट ढूंढने के बाद हमें होलसेलर भी तो ढूंढना है, ऐसा होलसेलर जो आपको कम प्राइस में वो प्रोडक्ट प्रोवाइड कर सके और उसकी सर्विस अच्छी हो। देन आफ्टर हमें अपनी dropshipping की वेबसाइट सेटअप करनी होगी जहां पर हम अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करेंगे, ई कॉमर्स स्टोर की तरह से सेटअप भी करेंगे ताकि ऑर्डर की सारी डिटेल आपके पास स्टोर हो सके। इसके बाद हमें पेमेंट गेटवे और शिपिंग पार्टनर सेटअप करना है। पेमेंट गेटवे के जरिए हमारी ऑनलाइन पेमेंट्स आएगी और जब ऑर्डर रिसीव होगा तो उसे डिलीवर कौन करेगा, एक शिपिंग पार्टनर डिलीवर करेगा। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप सब कुछ ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हो। देन फिफ्थ स्टेप में हम फेसबुक एड कैंपेन क्रिएट करेंगे। जो हमारा विनिंग प्रोडक्ट है उसके लिए हमें एड्स भी चलाने हैं, तो एड कैंपेन कैसे क्रिएट करना है, किस तरह सेटअप करना है, वो मैं आपको बताऊंगा। And at last order management कैसे करना है। आपके पास एक कस्टमर का ऑर्डर आ गया, अब उसे कैसे मैनेज करोगे, होलसेलर तक कैसे डिटेल जाएगी, शिपिंग कॉस्ट वगैरह कितनी आने वाली है, वो सारी चीजें मैं आपको सिक्स्थ स्टेप में बताऊंगा। तो इन टोटल छह स्टेप्स को फॉलो करके हम पूरा dropshipping business घर बैठे सेटअप कर सकते हैं। और अगर आपको अभी तक ये नहीं मालूम है dropshipping क्या होती है तो फटाफट मैं आपको समझा देता हूं। dropshipping business मॉडल में एक वेबसाइट होती है जहां पर आप अपने प्रोडक्ट को पुट करते हो। तो मान लीजिए ये आपकी वेबसाइट हो गई, कस्टमर आपकी वेबसाइट पे ऑर्डर प्लेस करता है, आप उस ऑर्डर को होलसेलर को फॉरवर्ड कर देते हो और होलसेलर आपके बिहाफ पे आपके ब्रांड लेबल के साथ में उस प्रोडक्ट को कस्टमर तक डिलीवर करता है। ये business model basically drop shipping ही कहलाता है। इसमें सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको प्रोडक्ट्स ना तो स्टोर करने की जरूरत है, स्टॉक मैनेजमेंट आपको करने की जरूरत नहीं है। मतलब अगर आपके पास ज्यादा अमाउंट नहीं है प्रोडक्ट को स्टॉक करने का, होलसेल प्राइस पे खरीद कर रखने का, तो आप इस बिजनेस मॉडल के साथ जा सकते हो।
इसमें प्रोडक्ट आपके पास नहीं रहेगा, आपको सिर्फ ऑर्डर्स लाने हैं, उस ऑर्डर को आप फॉरवर्ड कर दोगे होलसेलर के पास और होलसेलर आपके बिहाफ पे वो प्रोडक्ट कस्टमर को डिलीवर करवा देता है। अब इसमें फायदा आपका कैसे होता है, तो इसमें देखो अर्निंग कुछ इस तरह से होती है। मान लो होलसेल प्राइस है किसी प्रोडक्ट का नाइंटी रुपीज, आपने अपनी वेबसाइट पे उस प्रोडक्ट का प्राइस क्या रखा है ढाई सौ रुपए, तो यहाँ पे मार्जिन का डिफरेंस कितना आया एक सौ साठ रुपए का। ढाई सौ रुपए कस्टमर आपको पे करता है, नब्बे रुपए आप होलसेलर को पे करते हो, बीच का जो डिफरेंस आता है, जो मार्जिन है बेसिकली वो एक सौ साठ रुपए का है। लेकिन ये आपका फाइनल प्रॉफिट नहीं है। अभी इस एक सौ साठ रुपए में आपकी शिपिंग कॉस्ट भी इंक्लूडेड है। कस्टमर को जो प्रोडक्ट डिलीवर किया जाएगा, जो शिपिंग कॉस्ट आएगी ना, वो आप ही को पे करनी होती है। तो इस एक सौ साठ रुपए में शिपिंग कॉस्ट भी इंक्लूडेड है, इसमें एड कॉस्ट भी इंक्लूडेड है। जब आप Facebook ads वगैरह चलाओगे तो उस केस में जितनी भी एड कॉस्ट पर सेल आती है वो भी इस प्राइस में इंक्लूडेड है। अलॉन्ग विद that कुछ एडिशनल चार्जेस वगैरह भी हो सकते हैं। हो सकता है आप किसी को हायर करते हो सोशल मीडिया मैनेजमेंट वगैरह के लिए, तो कुछ एडिशनल कॉस्ट हो सकती है, बट ये मैंडेटरी नहीं है। लेकिन दो कॉस्ट इंक्लूडेड है, शिपिंग कॉस्ट और ad cost. Then after payment काम कैसे करती है, देखो मैंने कई सारे वीडियोस देखे हैं dropshipping से रिलेटेड, किसी ने भी ये चीज एक्सप्लेन नहीं करी है कि dropshipping business मॉडल में एक्चुअल में पेमेंट्स कैसे काम करती हैं। तो मैं आपको समझाता हूं। तो सबसे पहले कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है, मान लो वो आपको ढाई सौ रुपए पे करता है। वो जो पेमेंट आपके पास आई है ना, आपका खुद का पेमेंट गेटवे लगा होता है आपकी वेबसाइट पे, मतलब पूरा ढाई सौ रुपए आपके पास आया। पेमेंट गेटवे चार्जेस चलो अलग है वो जो भी है, लेकिन जो पूरा अमाउंट है वो आपके पास आता है। अब आप क्या करोगे, होलसेलर को जो होलसेल प्राइस है प्रोडक्ट का वो पे करते हो, प्लस शिपिंग फीस भी आपको पे करनी होती है। तो मोटा मोटा हिसाब लेके चलते हैं, मान लो नब्बे रुपए होलसेल प्राइस है उस प्रोडक्ट का और तीस रुपए मान लो शिपिंग प्राइस है, तो एक सौ बीस रुपए टोटल आपकी कॉस्ट आई है और मान लो अस्सी रुपए पर सेल आपकी एड कॉस्ट आ गई है, तो टोटल जो प्रॉफिट आपका बन के निकल रहा है वो पचास रुपए का निकलता है। ये फाइनल आपका प्रॉफिट बन जाता है हर एक सेल के ऊपर। और ये अस्सी रुपए पर सेल मैं आपको एड कॉस्ट बता रहा हूं, ये कोई फिक्स अमाउंट नहीं है, सिर्फ एस्टिमेटेड है, मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूं। तो बढ़ते हैं अपने पहले स्टेप की तरफ। सबसे पहले हमें एक विनिंग प्रोडक्ट ढूंढना होगा, एक ऐसा प्रोडक्ट जिसकी सेल्स ज्यादा से ज्यादा निकल सकती है, ये लोगों को पसंद आएगा। देखो इसको फाइंड आउट करने के ना दो सिंपल से स्टेप है। सबसे पहली चीज, आपको एक निश चूज करना होगा। निश यानी कि एक स्पेसिफिक कैटेगरी। देखो दुनिया में लाखों करोड़ों प्रोडक्ट्स हैं, अगर आप खुद से सोचने बैठोगे ना कि किस प्रोडक्ट की मैं टेस्टिंग करूं, कौन सा प्रोडक्ट यार आ, सेल हो सकता है, तो करोड़ों प्रोडक्ट्स में डिसाइड कर पाना बड़ा मुश्किल है, इवन उनकी टेस्टिंग कर पाना भी बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर हम एक स्पेसिफिक कैटेगरी चूज कर लें तो नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स कम हो पाते हैं, कम प्रोडक्ट्स में एक विनिंग प्रोडक्ट ढूंढना आसान होगा। तो यहां पे मान लो मैंने एक कैटेगरी चूज कर ली है किचन। किचन के अंदर जो प्रोडक्ट्स यूज होते हैं उनमें से कोई एक ऐसा प्रोडक्ट हम ढूंढेंगे जो प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट होगा। देखो dropshipping में ना ऐसे प्रोडक्ट सबसे ज्यादा बिकते हैं जो किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो किचन के अंदर ऐसा कौन सा प्रोडक्ट हो सकता है जो हमारी डेली प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। जैसे मैंने प्रीवियस कुछ वीडियोस में समझाया था, पोर्टेबल वाटर हीटर होता है, सिंपली प्लग एंड प्ले करके हम गर्म पानी निकाल सकते हैं और गर्म पानी से बर्तन आसानी से धुल जाते हैं। तो ये एक विनिंग प्रोडक्ट हो सकता है और ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट भी है। इसी तरह से कोई दूसरा प्रोडक्ट, मान लो जैसे डेली हमारे यहाँ चाय बनती है, अब भाई इंडिया में तो मोस्टली चाय में अदरक डलती ही है, तो अदरक घिसने के लिए एक छोटा सा जाली ऐसा प्रोडक्ट आता है ना, अक्सर जब हम उसमें अदरक घिसते हैं ना तो हमारी उंगलियां छिल जाती हैं। तो क्यों ना एक ऐसा प्रोडक्ट फाइंड आउट करें जिससे अदरक या लहसुन को ईजी तरीके से क्रश किया जा सके, और यही सेम प्रोडक्ट मैंने चूज किया अपने 24 आवर dropshipping challenge में बेचने के लिए। एंड थर्ड स्टेप में हम उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का एड क्रिएटिव्स क्रिएट करते हैं। अब खाली हम ऐसे तो डिसाइड नहीं कर लेंगे कि भाई गार्लिक क्रशर अगर है तो वो खूब बिक जाएगा। चेक करते हैं पहले ही कि कोई और भी इसको सेल कर रहा है क्या, और अगर सेल कर रहा है तो उस पर एंगेजमेंट कितनी आ रही है, कितनी डिमांड आ रही है, लोग कितना उसे पसंद कर रहे हैं। तो इसको फाइंड आउट करने के दो तरीके हैं। पहला है free method Facebook ad library की हेल्प से। आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहां पर आप टाइप करोगे Facebook ads library, free of cost Facebook की सर्विस है, सबसे पहली वेबसाइट आएगी। आप सिंपली इसे ओपन करोगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहां पर आप अपना कंट्री चूज कर सकते हो, जिस कंट्री के अंदर आप एड क्रिएटिव वगैरह चेक करना चाहते हो। देन एड कैटेगरी में आपको ऑल एड्स चूज करना होता है और इसके बाद यहां पे आप कीवर्ड डाल दो। जैसे मैंने पहले देखो डाला हुआ है गार्लिक क्रशर, तो सिंपली मैंने इसको टाइप कर दिया और यहां पर देखो कुछ एड्स मुझे पहले से दिख रहे हैं। जैसे एक एड था जो इनएक्टिव है, 10 मार्च को उन्होंने चलाया था और 13 मार्च 2024 को इस एड को इन्होंने बंद कर दिया। एक एड और चल रहा है यहाँ पे जो अभी एक्टिव है और 25 मार्च को इस एड को रन करना शुरू किया गया है। फेसबुक पे चल रहा है, इंस्टाग्राम पे चल रहा है। ये कौन सा प्लेटफॉर्म है, ऑडियंस नेटवर्क, कोई और नेटवर्क वगैरह होगा, और ये मैसेंजर वगैरह पे भी इसके एड्स वगैरह आ रहे हैं। यहाँ पर एक और ऐड चल रहा है गार्लिक क्रशर का, ये भी एक्टिव एड है, 20 मार्च 2024 को शुरू किया था। और भी कुछ एड्स देख लेते हैं तो यहाँ से एटलीस्ट हमें एक आइडिया मिल जाता है कि लोग वाकई इस तरह के एड्स चला रहे हैं क्या। जैसे एक एड देखो यहाँ पे भी दिख रहा है, हालांकि गार्लिक क्रशर से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन देखो इस एड पे भी एक हजार नौ सौ छप्पन लोगों ने लाइक किया हुआ है। फिर कुछ और एड्स भी हैं जो सितंबर 2023 में लॉन्च किए गए थे। तो फेसबुक एड लाइब्रेरी से एटलीस्ट आपको एड क्रिएटिव्स का आइडिया मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको डिटेल में इंसाइट्स नहीं मिलता है किसी भी पर्टिकुलर एड का। तो अब हम एक दूसरा एड स्पाई टूल यूज करेंगे जो one of the best tool है, जिसकी हेल्प से आप विनिंग प्रोडक्ट्स फाइंड आउट कर सकते हो। डेली कौन से विनिंग प्रोडक्ट्स हैं जो लोग वाकई फेसबुक पे, पिंटरेस्ट पे, टिकटॉक पे सेल कर रहे हैं, किस प्लेटफॉर्म पे सेल हो रहा है, उनका लैंडिंग पेज क्या है, कितने लाइक्स, कमेंट्स, शेयर्स आ रहे हैं, एंगेजमेंट क्या चल रही है उन एड्स की, हम सारा डिटेल इंसाइट्स चेक कर सकते हैं। तो आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी है M I N E A dot com, Minea dot com. ये एक एड स्पाई टूल है जिसकी हेल्प से आप फेसबुक, पिंटरेस्ट और टिकटॉक के एड्स वगैरह चेक कर सकते हो और पूरा डेटा आपको डिटेल में यहाँ पे मिलता है। तो सबसे पहले आपको free of cost account create करना है। फ्री ट्रायल पे आप क्लिक करोगे, देन रजिस्टर पे चले जाइए और एक अकाउंट साइन अप कर लेना। सो फ्री अकाउंट क्रिएट करने के बाद मीनिया का कुछ डैशबोर्ड इस तरह का दिखाई देता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना, top ten products of the day, मतलब फेसबुक पर, पिंटरेस्ट पे और टिकटॉक पे जो टॉप टेन प्रोडक्ट्स आज की डेट में सेल हो रहे हैं या जिन पे एंगेजमेंट अच्छी खासी आ रही है, वो आप यहां पर देख सकते हो। जैसे ये वाला एक प्रोडक्ट है, आई थिंक हेयर ट्रिमर है, देखो तीन हजार सात सौ लाइक्स आ चुके हैं, तेरह सौ कमेंट्स आ चुके हैं और चार सौ बत्तीस बार इसको शेयर किया गया है। यहां पर लैंडिंग पेज का यूआरएल भी आपको देखने को मिलता है, इसे माई फ्री बर्ड डॉट कॉम है।
इसी तरह से ये एक प्रोडक्ट है, एक ये प्रोडक्ट है, तो टोटल 10 प्रोडक्ट आइडियाज आपको यहाँ पे मिलते हैं जो फेसबुक पे आज की रेट में सबसे ज्यादा एंगेज्ड हैं। आप यहाँ पर पिंटरेस्ट के एड्स भी देख सकते हो, टिकटॉक के एड्स भी देख सकते हो। हालांकि टिकटॉक इंडिया में तो बैन है, बट जो लोग इंडिया के बाहर dropshipping वगैरह करना चाहते हैं तो वो टिकटॉक के एड्स का इंसाइट्स भी यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब हम चलते हैं एड्स टैब पे। यहाँ पर आपको काफी डिटेल्ड इंसाइट्स मिलती है हर एक पर्टिकुलर एड की। जैसे कि फेसबुक प्लेटफॉर्म के लिए ये सभी वो एड्स हैं जो अभी राइट now Facebook पर रन किए जा रहे हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में। यहाँ पर बहुत सारे आपको एड्स देखने को मिलेंगे। हर एक एड के ऊपर उनका एंगेजमेंट वाला जो एक इंसाइट है वो भी आपको देखने को मिलता है। जैसे इस वाले एड पे 35 लाइक्स आ चुके हैं, 5 लोगों ने कमेंट किया होगा, 2 शेयर्स आए हैं। इसी तरह से कोई और एड देखते हैं, मान लो ये वाला एड है, 985 इस पे लाइक्स आ चुके हैं, 7 कमेंट है, 20 शेयर हैं। और इस एड को कब क्रिएट किया गया था? 16 मार्च 2024 को इसको क्रिएट किया गया था। मतलब सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हो। इतना ही नहीं, बहुत सारे अभी और भी डेटा हम यहाँ पे देख पाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे कई सारे फिल्टर्स अवेलेबल हैं, जैसे कि मीडिया टाइप। अगर आप चाहते हो सिर्फ वीडियो एड्स देखना, मतलब ऐसे एड्स जो लोग सिर्फ वीडियो फॉर्मेट में ही फेसबुक पे रन कर रहे हैं, तो आप सिर्फ यहाँ पे वीडियो एड्स देख सकते हो। जैसे एक ही एड है, 1800 लाइक्स आ चुके हैं, 830 कमेंट है, 202 बार इसको शेयर किया गया है। अगर आप इस पे माउस अपना यहाँ पे होवर करते हो तो एड प्ले होकर भी आपको दिखता है, मतलब इसका प्रीव्यू आप देख सकते हो। देन यहाँ पे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का फिल्टर दिया हुआ है, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम प्लेटफॉर्म भी चेक कर सकते हैं। जो एड क्रिएट किया गया है उसका जो लैंडिंग पेज है बेसिकली वो किस प्लेटफॉर्म पे बना हुआ है, क्या वो शॉपिफाई पे है, वू कॉमर्स पे है, या कोई you know custom shopping cart है, मैजेंटो है वगैरह वगैरह। तो आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के हिसाब से फिल्टर कर सकते हो। लैंग्वेजेस आप यहां से चूज कर सकते हो किस लैंग्वेज में एड चल रहा है। आप एंगेजमेंट के हिसाब से भी एड्स को फिल्टर कर सकते हो। लेट्स से लाइक्स पे क्लिक करते हैं और हम यहाँ पे चेक करते हैं ऐसे एड्स जिन पे हाई एंगेजमेंट आ रही है। तो देखो अब ये सिर्फ वही ऐड दिखाएगा जिस पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स आ रहे हैं और एंगेजमेंट भी अच्छी खासी है। जैसे एक ऐड है 1800 लाइक है, इस पे भी 1800 लाइक्स हैं, इस पे 4700 लाइक आ रहे हैं, इस पर 9400 लाइक्स हैं एंड सो ऑन। तो आप लाइक्स, कमेंट या शेयर्स वाले फिल्टर को यूज करके ऐसे एड्स देख सकते हो जिस पे बहुत ज्यादा एंगेजमेंट आ रही है। रिएक्शंस के हिसाब से भी आप इन एड्स को फिल्टर कर सकते हो। नाउ यहाँ पर है टारगेट ऑडियंस और कंट्री। पहले टारगेट ऑडियंस चेक करते हैं। तो आप एज और सेक्स के हिसाब से भी टारगेट ऑडियंस को यहाँ फिल्टर कर सकते हो। लेट्स से हम यहाँ पे एज में सेलेक्ट करते हैं एडल्ट्स और जेंडर में चेक करते हैं मेल, मतलब वही एड्स देखना चाहते हैं जो सिर्फ मेल्स को दिखाए जा रहे हैं। तो यहां पर आप फिल्टर देख ही सकते हो। वीडियो एड्स हम देख रहे हैं जो हाईली एंगेज्ड हैं, जिनका एज ग्रुप 31 से 45 साल है और मेल्स हैं। तो ये सभी एड्स मेल ऑडियंस को दिखाए जा रहे हैं। फिलहाल एक काम करते हैं, हम यहाँ पर जेंडर वाला और एज वाला फिल्टर हटा देते हैं, वापस चलते हैं। देन आफ्टर कंट्रीज चूज करके हम चेक कर सकते हैं किस कंट्री के अंदर पर्टिकुलर एड्स रन हो रहे हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं चूज कर लेता हूं इंडिया और अप्लाई कर देते हैं। अब मुझे ये सब वही एड्स दिखाएगा जो इंडियन ऑडियंस को टारगेट करके चलाए जा रहे हैं। जैसे ये करीना कपूर का एड आपने अक्सर देखा, वो यूनिसेफ का है जो डोनेशंस के लिए आता है, ये इंडिया में चल रहा है, ये वाला एड भी इंडिया में ही चल रहा है। इसी तरह से ये सारे एड्स इंडिया में चल रहे हैं, मतलब सभी एड्स सब इंडिया में ही चल रहे हैं। और एक कमाल का फीचर Minea में और मिल जाता है, Is dropshipping. अगर आप चेक करना चाहते हो सिर्फ वो ही एड्स जो dropshipping business मॉडल के लिए रन किए जा रहे हैं, तो आप यहां पे सिंपली dropshipping चूज कर लो और अप्लाई कर दो बस। अब ये आपको सिर्फ वो ही प्रोडक्ट्स दिखाएगा जिनकी dropshipping की जा रही है। जैसे ये एक प्रोडक्ट है, इस पे 8700 लाइक्स हैं, 527 इस पे कमेंट्स आ चुके हैं और इसकी dropshipping की जा रही है। ये इसका लैंडिंग पेज का यूआरएल दिया हुआ है। अब अगर मान लीजिए आपको इस एड का और भी डिटेल्ड आपको इनसाइट्स चेक करना है तो सिंपली इस एड पे क्लिक करो। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे इसका इंडिविजुअल पेज यहां पर ओपन हो जाता है। तो यहां पर आप इस एड का डिस्क्रिप्शन देख सकते हो। बेसिकली ये एड कॉपी हो सकती है। ये शॉप का यूआरएल है, यानी कि जो लैंडिंग पेज है उसका यूआरएल है। स्टेटस है रनिंग, मतलब अभी ये एड रन हो रहा है। ये शॉप पेज का यूआरएल आ गया। लैंग्वेज इंग्लिश है, कब क्रिएट किया गया था। यहाँ पे आप इसका एंगेजमेंट रेट का चार्ट भी देखो देख सकते हो, कितने लाइक कितने कमेंट कब किस डेट में आए हैं, मतलब सारा डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। सी मोर पे क्लिक करेंगे तो इसका इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाएगा। आप चाहो तो इस एड को डाउनलोड भी कर सकते हो। देखो यहाँ पे डाउनलोड का आइकॉन दिया हुआ है, क्लिक करेंगे तो एक क्लिक में ये एड आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड जिप फाइल पे क्लिक कर देते हैं और हम अपने कंप्यूटर पे इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एड क्रिएटिव डाउनलोड हो गया। एक बार इसको क्लिक करके एक्सट्रैक्ट किया हमने और देखो ये पूरा का पूरा एड हमारे पास आ गया। अब इसको अपने हिसाब से हम कस्टमाइज कर सकते हैं। देखो म्यूजिक बढ़िया चल रहा है, है ना, और कोई वाटरमार्क वगैरह कुछ भी नहीं आया। तो Minea काफी बढ़िया प्लेटफॉर्म है। और अगर आप चाहो इसका फेसबुक में जो रियल एड चल रहा है वो देखना है तो सिंपली सी एड पोस्ट पे क्लिक कर दो, इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाएगा जहां पर ये एड रन हो रहा है। देखो इस तरह से एड रन किया जा रहा है और ये इसकी जो हेडलाइन है, मतलब जो टाइटल वगैरह होता है वो है, शॉप नाउ बटन दिया हुआ है यहाँ पे। और आप यहाँ पर रियल एंगेजमेंट वगैरह सब कुछ देख सकते हो, कितने कॉमेंट्स वगैरह सब कुछ आ रहे हैं, है ना। तो Minea काफी बढ़िया टूल है। अब हम चलते हैं मैजिक सर्च पे। ये एक कमाल का टूल है। मान लो आपने कोई एक प्रोडक्ट चूज किया है, लेट से गार्लिक क्रशर एक प्रोडक्ट है जो आपने चूज किया हुआ है। अगर वो प्रोडक्ट आपको एड्स वाले पेज पे कहीं पर भी नहीं दिख रहा, मतलब उसका एड वगैरह नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप मैजिक सर्च पे आते हो और यहां पे टाइप कर दो G A R L I C garlic C R U S H E R, ठीक है, ये मैंने टाइप कर दिया और सर्च पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं काफी सारे प्रोडक्ट्स गार्लिक क्रशर से रिलेटेड आ गए। जैसे एक ये प्रोडक्ट है, काफी बढ़िया प्रोडक्ट मुझे लगा है और इस प्रोडक्ट को ही मैं यूज करूंगा dropshipping करने के लिए। तो आप मैजिक सर्च की हेल्प से भी किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का एड सर्च कर सकते हो। और मान लो अगर कीवर्ड डालने के बाद भी आपको रिलेवेंट एड यहाँ पे नहीं दिखता है तो आप इमेज सर्च भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं कैमरा आइकन पे क्लिक करूंगा और मान लो मुझे गार्लिक क्रशर से रिलेटेड ही एड्स वगैरह फाइंड आउट करने हैं, तो मेरे पास ऑलरेडी एक इमेज पड़ी है, इसे सिंपली मैं ओपन करके अपलोड कर दूंगा। अब देखो इमेज के हिसाब से भी ये प्लेटफॉर्म सर्च करके देखा आपको रिलेवेंट एड्स। तो गार्लिक क्रशर की मैंने इमेज अपलोड की थी, देखो उससे रिलेवेंट कई सारे यहाँ पे एड्स मुझे दिखाई दे रहे हैं। ये एक एड है, 4200 लाइक्स आ चुके हैं इसके ऊपर और 386 कमेंट्स वगैरह भी हैं और यहाँ पर इसका लैंडिंग पेज भी है। तो लेट्स क्लिक ऑन इट और इस एड को हम डाउनलोड कर लेंगे। सी मोर पे क्लिक करते हैं और यहाँ से मैं इस एड के वीडियो को डाउनलोड कर लेता हूँ। और ये एड किसी दूसरी कंट्री में रन हो रहा है, आई थिंक ये हंगरी में रन हो रहा है। एच यू मतलब हंगरी शायद डोमेन एक्सटेंशन वगैरह हो सकता है, एक बार ओपन करके देख लेते हैं। किसी दूसरी लैंग्वेज में है ना, ये हंगेरियन है, है ना। तो हंगरी में बेसिकली ये प्रोडक्ट सेल हो रहा है। एनीवेज इस प्रोडक्ट का एड हम इंडिया में चलाएंगे, फिर देखते हैं सेल्स निकलती है या नहीं। अच्छा, अभी जो हम अकाउंट यूज कर रहे हैं Minea का, वो फ्री ट्रायल है। फ्री ट्रायल में कुछ लिमिटेशंस होते हैं, जैसे यहां पर आप देखो विनिंग प्रोडक्ट्स का डेटा आप नहीं देख सकते हो, एंगेजमेंट वगैरह तो आप देख पाओगे, बट फ्री ट्रायल में लिमिटेशंस हैं। आप चाहो तो इसका पेड वर्जन भी ले सकते हो। यहाँ पे कुछ और डेटा भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलता है, जैसे कि किस कंट्री के अंदर ये एड रन हो रहा है, तो 76.4% जो ऑडियंस आ रही है वो हंगरी से ही है और यूके से 23.6% है। ये किस एज ग्रुप को टारगेट कर रहे हैं, तो 10 से 20 साल को सबसे ज़्यादा टारगेट कर रहे हैं। मतलब कोई नौसिखिया ये एड चला रहा है, क्योंकि ये गार्लिक क्रशर या 20 साल के अंदर के बच्चे थोड़ी खरीदेंगे, इसको कम से कम 30 से 40 साल या 20 से 30 साल के अंदर टारगेट करना चाहिए था। एनीवेज इसका अपना स्ट्रेटजी वगैरह होगा। 68.1% मेल एंगेजमेंट आ रही है, 38.2% फीमेल्स की एंगेजमेंट आ रही है। कब एड क्रिएट किया गया, लास्ट सीन इसने कब किया, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर एक और टैब भी दिया हुआ है, ads from the same advertiser, मतलब जो सेम एडवर्टाइजर है वो और कौन कौन से एड्स रन कर रहा है अपनी बिजनेस वेबसाइट के लिए, dropshipping वेबसाइट के लिए। तो आई थिंक यहाँ पे टोटल अट्ठारह उन्नीस एड्स देखो रन कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स की मतलब वो dropshipping कर रहा है बंदा, मतलब सेल्स अच्छी खासी देखो निकल रही होगी, सब पे अच्छा खासा एंगेजमेंट आ रहा है। 615 लाइक है, 28 लाइक्स हैं, 343 लाइक है, 518 लाइक है, कमेंट शेयर सब कुछ आ रहा है। तो dropshipping में देखो इसको प्रॉफिट हो रहा होगा तभी तो वो इतने सारे एड्स रन कर रहा है ना। तो आप इस Minea एड स्पाई टूल की हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट एड्स का डेटा निकाल सकते हो, उनके इंसाइट्स वगैरह चेक कर सकते हो और डिसाइड कर सकते हो कि हाँ आपका कौन सा विनिंग प्रोडक्ट हो सकता है। उनके एड क्रिएटिव्स भी आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर पाओगे। सो अभी हम Minea का फ्री ट्रायल यूज कर रहे हैं। अब फ्री ट्रायल है तो भाई लिमिटेशंस भी होंगे, आप एक टाइम के बाद इस टूल को यूज नहीं कर पाओगे, कुछ लिमिटेड सर्चेज ही आप कर सकते हो, उसके बाद फ्री ट्रायल आप यूज नहीं कर सकते। अगर कंटिन्यू आप Minea को यूज करना चाहते हो और भी एड्स को एक्सप्लोर करना चाहते हो, उनके और डिटेल में इंसाइट्स वगैरह चेक करना है आपको, तो आप Minea का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। पहले आप वेबसाइट ओपन करो M I N E A dot com, तो आप Minea के होम पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पर आपको प्राइस टैब मिलेगा, इस पर अगर आप जाओगे तो तीन प्राइसिंग प्लान अवेलेबल हैं। स्टार्टर प्लान है, प्रीमियम प्लान है, बिजनेस प्लान है। 49 डॉलर पर मंथ का स्टार्टर प्लान शुरू होता है, इसमें आपको ये सारे फीचर्स मिलते हैं। प्रीमियम प्लान 99 डॉलर पर मंथ का है, इसमें ये फीचर्स मिलेंगे आपको। और बिजनेस प्लान जो कि तीन सौ निन्यानवे डॉलर पर मंथ का है, मतलब एक्सपेंसिव है, इसमें काफी सारे और भी आपको इंसाइट्स वगैरह देखने को मिलते हैं। अब मैं जानता हूं कि आप 49 डॉलर पर मंथ इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है जब आप स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको तीन महीने तक कंटिन्यू बीस परसेंट का डिस्काउंट इस पे मिल सकता है। मैंने डिस्काउंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो एक बार न्यू टैब में चलते हैं और डिस्काउंट लिंक को हम पेस्ट करते हैं। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सो अभी आप देखो बॉटम में यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, benefit minus twenty percent off discount for three months on the premium starter plan with my code Saddam twenty. मतलब ये Coupon Code आपको अप्लाई करने को मिलेगा। सिंपली यूज माई प्रमोशन पे क्लिक कीजिए, देन आफ्टर आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है। सो अभी आप यहाँ पे प्राइसिंग प्लान चेक करो। एक बार पे मंथली पे जाता हूँ, पहले 49 डॉलर पर मंथ का था, अब 20% डिस्काउंट के बाद 39 डॉलर पर मंथ का आपको ये प्लान देखने को मिल रहा है। आप सिंपली सेलेक्ट प्लान पे क्लिक करके इस प्लान को ले सकते हो। तो ये डिस्काउंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इस स्टार्टर प्लान में आपको दस हजार क्रेडिट्स मिलते हैं। क्रेडिट्स कैसे काम करते हैं मैं आपको समझाता हूँ। एक तरह का बैलेंस होता है ये।
देखो, जब भी आप कोई भी ऐड वगैरह सर्च करते हो या किसी कीवर्ड को टाइप करके सर्च करते हो, उससे रिलेवेंट एड्स आपके सामने आते हैं। एक सर्च करने पे आपके 10 क्रेडिट खर्च होते हैं, तो आपको दस हजार क्रेडिट्स यहाँ पे मिलते हैं। आप खुद समझ लो, एक हजार सर्चेज आप कर सकते हो हर महीने। जैसे मैजिक सर्च में आपके दस क्रेडिट्स खर्च होते हैं, डिटेल्स पेज पे आपका बीस क्रेडिट खर्च होता है, मतलब अगर एक प्रोडक्ट का आप डिटेल्स पेज चेक करते हो तो बीस क्रेडिट आपके खत्म हो जाते हैं। अच्छा, एक चीज और, अगर आपका फ्री ट्रायल अकाउंट वेरीफाइड है, मतलब अगर आपने ईमेल वेरीफाई कर रखा है तो आपको ढाई सौ क्रेडिट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं। जैसे ये वाला जो मेरा अकाउंट है ना, इसमें देखो मैंने ईमेल वेरीफाई कर रखा है तो साढ़े तीन सौ क्रेडिट मुझे यहाँ पे दिखा रहा है। बट एक अकाउंट ऐसा भी है जो वेरीफाइड नहीं है, जैसे ये वाला अकाउंट देखो वेरीफाइड नहीं है, तो यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, वेरीफाई योर ईमेल। वैसे कुछ फ्री क्रेडिट्स हमें मिलते हैं फ्री ट्रायल अकाउंट में, तो यहाँ पे भी अस्सी क्रेडिट्स दिखा रहा है, बट अगर मैं अपना ईमेल अकाउंट वेरीफाई करूंगा तो ढाई सौ फ्री क्रेडिट्स मुझे और मिल जाएंगे। तो आप इस बटन पे क्लिक करके अपना ईमेल वेरीफाई कर सकते हो, या जब आपने अकाउंट क्रिएट किया था तो अपना इनबॉक्स चेक करना, वहां पे एक वेरिफिकेशन लिंक आता है, क्लिक करके आप अपना अकाउंट वेरीफाई कर सकते हो। अब मेरे पास ऑलरेडी एक प्रीमियम अकाउंट है Minea का, तो उसमें लॉगिन करके मैं आपको प्रीमियम फीचर्स भी दिखा देता हूं। जैसे फ्री अकाउंट अभी ये वाला है ना, देखो यहाँ पे एक्सेस द लिस्ट का बटन आ रहा है, मतलब टॉप हंड्रेड विनिंग प्रोडक्ट्स मैं यहाँ पे नहीं देख पा रहा हूँ, टिकटॉक के प्रोडक्ट्स भी नहीं देख सकता हूँ, पिंटरेस्ट के भी नहीं देख पा रहा हूँ। तो एक बार इस अकाउंट से मैं साइन आउट करके अपने प्रीमियम वाले अकाउंट में लॉगिन करता हूँ। सो ये है मेरा प्रीमियम अकाउंट जो मैंने ऑलरेडी अपग्रेड कर रखा है। एक बार मुझे अपना ईमेल भी वेरीफाई करना होगा। तो ये मेरा Minea अकाउंट वेरीफाई हो गया और मेरे पास अभी पचास हजार दो सौ पचास क्रेडिट्स अवेलेबल है, मतलब फिफ्टी थाउजेंड क्रेडिट तो ऑलरेडी मेरे पास थे और ईमेल वेरीफाई करने के ढाई सौ क्रेडिट्स और मिल गए। तो कुछ जगह पे देखो इन्वेस्टमेंट करना ना अच्छा होता है, ये सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपके बहुत काम आने वाले हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रखा है। अब यहाँ पर आप देखो सारे सेक्शंस अनलॉक हो चुके हैं। अब मैं फेसबुक पर टॉप हंड्रेड विनिंग प्रोडक्ट्स देख सकता हूँ। फ्री ट्रायल में सिर्फ दस दिख रहे थे, एक बार इसको क्लिक करूंगा तो जो सौ टॉप ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स हैं जिनके मतलब डिमांड ज्यादा है, अच्छी सेल हो रहे हैं, एंगेजमेंट अच्छी आ रही है, उन प्रोडक्ट्स की मैं यहाँ पे पूरे एड्स वगैरह देख सकता हूँ। जैसे यहाँ पर ये एक ऐड दिख रहा है, एक बार माउस रख के देखते हैं एक्चुअल में क्या चीज़ है ये। देखो कुकर के नीचे जो जले का दाग वगैरह हो जाता है ना, रस्ट वगैरह लग जाती है, इसको क्लीन करने का ये एक प्रोडक्ट है, बढ़िया दिख रहा है। यहाँ पे एंगेजमेंट भी अच्छी आ रही है, छः हज़ार छः सौ लाइक्स हैं, दो हज़ार से ज़्यादा कमेंट्स हैं, साढ़े आठ सौ के आसपास यहाँ पे शेयर्स वगैरह आए हुए हैं। तो टोटल सौ प्रोडक्ट्स अब मैं यहाँ पे देख पाऊंगा जो टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं जिन पे एंगेजमेंट काफ़ी ज़्यादा आ रही है। इसी के साथ साथ अगर मैं शॉप्स पे चलूँ तो यहाँ पे टॉप ट्रेंडी में शॉप्स देख सकता हूँ, मतलब ई कॉमर्स स्टोर्स या dropshipping स्टोर्स देख सकता हूँ जो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, जिन पे अच्छी खासी सेल्स वगैरह जनरेट हो रही है। उन सब के यूआरएल्स भी मुझे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पे एक ये वाली शॉप है माई शॉपिफाई डॉट कॉम, बंदे ने अच्छा डोमेन नेम ले रखा है। एक बार इसको क्लिक करके ओपन करके देखते हैं। सो ये यूके में बेसिकली लोकेटेड है। मार्केटिंग इसकी टिकटॉक के जरिए चल रही है। चार अक्टूबर दो हज़ार तेईस को क्रिएट किया गया था ये स्टोर और लेटेस्ट प्रोडक्ट्स ये हैं इसका। आप सी मोर पे जाकर के और भी इसका डेटा वगैरह एक्सप्लोर कर सकते हो।
Then after यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे और भी फिल्टर्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप सिर्फ वही स्टोर देखना चाहते हो जो सिर्फ dropshipping में ही डीलिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पे ओनली dropshipping बस हम चूज कर लेंगे। इस dropshipping को आप इनेबल करो और अप्लाई कर दो, तो सिर्फ आपको dropshipping स्टोर्स ही दिखाई देंगे। तो यहाँ से आप ऐसे स्टोर्स के आइडियाज ले सकते हो जो dropshipping में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। वैसा ही कुछ लैंडिंग पेज या वेबसाइट आप अपनी भी बना सकते हो। जैसे होम एंड गार्डन कैटेगरी में एक ये दिख रहा है मुझे मेली प्रो डॉट डी ई, एक बार कॉपी करके इसे न्यू टैब में ओपन करके हम देखते हैं। चलो ये Minea में क्या लोड हो रहा है इसे बंद कर देते हैं। तो ये देखो स्टोर है, हालांकि इंडिया के बाहर कहीं का स्टोर है ये। अब देखते हैं किस तरह के प्रोडक्ट्स ये लोग सेल कर रहे हैं। ये सब dropshipping हो रही है इन सारे प्रोडक्ट्स की। देखो इंग्लिश में ट्रांसलेट करके देखते हैं इस पेज को। देखो ये water bottle that supports you, कोई रबर बेस्ड वाटर बॉटल वगैरह होगी इजिली, मतलब ये ना फोल्ड वगैरह हो जाती होगी। ये एक साइकिल के टायर में हवा डालने वाला कोई गैजेट वगैरह होगा। तो इस तरह का देखो स्टोर लोग क्रिएट करते हैं। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब आप dropshipping स्टार्ट करोगे तो मल्टीपल प्रोडक्ट्स आपको नहीं लेके चलने। जैसे इस स्टोर पे आप देखो कई सारे different different type of products हैं। इनके पास बजट होगा तो इन्होंने हर एक प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग एड्स वगैरह बनाए होंगे, सबके लिए अलग-अलग बजट इन्होंने सेट किया है। हो सकता है इस वाले प्रोडक्ट के लिए इन्होंने 50 यूरो खर्च कर रखे हो, इसके लिए इन्होंने मान लो 40 यूरो खर्च कर रखे हैं, मतलब इनके पास काफी ज्यादा बजट होगा। तो हर एक प्रोडक्ट के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट एड बजट्स लगाने होते हैं। अभी आप शुरुआत कर रहे हो तो भाई आपके पास इतना बजट तो है नहीं, हमारे पास सिर्फ एक हजार रुपए है। अगर हम एक मान लो ये वाला प्रोडक्ट है, फॉर एग्जाम्पल आईफोन चलो हम ले लेते हैं, मान लो इसके अगर हम dropshipping करते हैं तो एक हजार रुपए जो हम लेके चल रहे हैं ना dropshipping के लिए, एक हजार रुपए का पूरा बजट सिर्फ इस एक ही प्रोडक्ट को प्रमोट करने पे हम लगा देंगे। वहीं अगर हम मान लो मल्टीपल प्रोडक्ट्स लेकर के चलते, जैसे ये आईफोन भी होता, फिर ये हार्ड डिस्क भी होती, फिर ये चश्मा भी होता, इसके बाद ये ट्राईपॉड भी होता, अगर ये चार पांच प्रोडक्ट्स हम लेकर के चलें और हमारा बजट सिर्फ एक हजार रुपए का है, तो वो जो एक हजार रुपए का एड बजट है ना वो चारों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। ढाई ढाई सौ रुपए, मान लो किसी पे तीन सौ चला गया, किसी पे दो सौ चला गया, तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आएगा नहीं एड का। इसलिए स्टार्ट करो आप सिर्फ सिंगल एक प्रोडक्ट से, जब उससे कमाई हो जाए तब आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स की dropshipping कर सकते हो। एक प्रोडक्ट शुरू करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जितना आपका बजट है ना वो पूरा बजट एक ही प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए लग जाता है और उससे कन्वर्जन्स निकलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इसके बाद वापस चलते हैं Minea प्लेटफॉर्म पे। अब यहाँ पे चलते हैं प्रोडक्ट्स वाले टैब पे और चेक करते हैं कि प्रीमियम फीचर में हमें और क्या क्या चीजें मिल जाती हैं। तो यहाँ पर हमें टॉप के प्रोडक्ट्स दिखा रहा है, ऐसे प्रोडक्ट्स जिनकी सेल्स अच्छी निकल रही है ऑनलाइन एड्स के जरिए। यहाँ पर आप विनिंग प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके चेक कर सकते हो कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं इनकी सेल वाकई बहुत ज्यादा आ रही है। जैसे ये एक प्रोडक्ट है मोबाइल होल्डर, मुझे लग रहा है इसकी सेल्स अच्छी खासी आ रही होगी, थर्टी एट डॉलर का पिंटरेस्ट के थ्रू देखो ये सेल हो रहा है। इसी तरह से वुमेन क्लॉथिंग में ये वाली ड्रेस अच्छी सेल हो रही है। ये एग ट्रे काफी सही चीज है, twenty one point nine nine U S dollars, मतलब ये बाईस डॉलर के आसपास की सेलिंग है एग ट्रे की। एक बार इसको ओपन करके देखते हैं कि क्या प्रोडक्ट है। देखो ये है एग ट्रे, अंडे आप इस तरह से रख सकते हो और आई थिंक ये फूटेंगे नहीं।
है ना, ये एक ट्रे कितने की बिक रही है? देखो बाईस डॉलर के अराउंड बिक रही है यार यूके में ये। बाईस डॉलर का मतलब हो गया सत्रह अठारह सौ रुपए के आसपास, मतलब इंडियन रुपीज में सत्रह अठारह सौ रुपए की प्लास्टिक की ट्रे बिक रही है। अगर होलसेलर के पास हमें मिल जाए ना ये, तो इसकी हम अच्छी खासी dropshipping कर सकते हैं, इवन यूके में भी कर सकते हैं, यूएस में भी कर सकते हैं। और नीचे हम चल करके देखते हैं, देखो पिंटरेस्ट के जरिए इसकी मार्केटिंग हो रही है। ये तीन डिफरेंट डिफरेंट एड्स हैं। अभी इस पर कोई एंगेजमेंट वगैरह कुछ भी नहीं है, किसी ने पिन नहीं किया है। देखो ये एड कब क्रिएट हुआ था, दस जनवरी दो हज़ार चौबीस को क्रिएट हुआ था, ग्यारह जनवरी को ये दो फरवरी क्रिएट हुआ है। और इनकी वेबसाइट पर जो सबसे ज्यादा सेलिंग वाले प्रोडक्ट्स हैं वो ये हैं, top products from this shop. और मैजिक सर्च आपको इससे रिलेटेड कई सारे और भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे दिखा रहा है। तो Minea में आपको अच्छे खासे प्रोडक्ट्स के आइडियाज मिल सकते हैं, आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है क्या बेचूं। यहाँ पे आके आप स्टैट्स चेक कर लो, जो प्रोडक्ट पहले से ही दिख रहा है, जिसको लोगों ने ज्यादा पिन कर रखा है, लाइक कर रखा है, मतलब वो लोगों का पसंदीदा प्रोडक्ट है, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है और बिक रहा है। आप ऐसे प्रोडक्ट्स की टेस्टिंग कर सकते हो dropshipping business में। तो भाई हमने प्रोडक्ट तो चूज कर लिया, गार्लिक क्रशर। अब हमें ढूंढना है होलसेलर जो उस प्रोडक्ट को सस्ते दामों में हमें प्रोवाइड कर सके, प्लस वो हमारे लिए dropshipping भी इंडिया में कर सके। मैं इंडिया में dropshipping करने की कोशिश करूंगा। तो हमारा अगला स्टेप क्या है? हमारा अगला स्टेप ही यही है, we need to find a wholesaler. अब वैसे देखो इंडिया में कई सारे होलसेलर्स हैं, आपको इंडिया मार्ट पे मिल जाएंगे, जस्ट डायल पे मिल जाएंगे, लेकिन जितने भी होलसेलर्स इन मार्केट प्लेस पे लिस्टेड है, इनके कोई प्रॉपर तरीके से स्टोर अवेलेबल नहीं है, प्रोडक्ट कैटलॉग अवेलेबल नहीं है। अगर आपको इनसे प्रोडक्ट की इंक्वायरी करनी है तो पहले आप इन्हें मैसेज भेजो, कॉल करो, फिर वेट करो, फिर ये अपना प्राइसिंग भेजेंगे। और इनकी मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी भी होती है कि भाई आपको इनसे पचास प्रोडक्ट खरीदने पड़ेंगे, ये dropshipping वगैरह भी नहीं करते हैं। तो एक ऐसा होलसेलर इंडिया में अभी अवेलेबल है जो बहुत ही कम प्राइस में आपको प्रोडक्ट्स प्रोवाइड भी करते हैं। आप इनसे प्रोडक्ट्स ले करके अपना ई कॉमर्स स्टोर भी स्टार्ट कर सकते हो, या आप इनके थ्रू dropshipping भी कर सकते हो। मतलब आपके पास ऑर्डर आया, आप इन्हें फॉरवर्ड कर दो, ये आपके कस्टमर तक डिलीवर करवा देंगे और बीच का प्रॉफिट आप अपने पास रख सकते हो। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं शुकन मॉल की। आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी है S H U K A N M A L L dot com. ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। शुकन मॉल एक गुजरात बेस्ड होलसेल वेबसाइट है या मार्केट प्लेस कह सकते हो, जहां पर आपको बहुत ही कॉम्पिटिटिव प्राइस में, मतलब बहुत लो प्राइस में प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। आप यहां से लेकर के अपनी वेबसाइट पे, अमेजन पे, फ्लिपकार्ट पे भी बेच सकते हो, या आप डायरेक्टली इनके साथ dropshipping भी कर सकते हो। यहां पर कई सारी कैटेगरीज अवेलेबल है, जैसे हेल्थ एंड पर्सनल केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे, गार्डन आउटडोर वगैरह हैं, और भी कई सारे प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पर एक प्रोडक्ट मुझे दिख रहा है गार्डन स्प्रिंकलर फाइव आर्म, इसका प्राइस आप देख रहे हो सिक्सटी फाइव इंडियन रुपीज। अगर मैं सेम प्रोडक्ट को अमेजन पे सर्च करूं, यहां पे टाइप करते हैं G A R D E N S P R I N K L E R और फाइव आर्म, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेम प्रोडक्ट दो सौ निन्यानवे रुपये का सेल हो रहा है। यहाँ पर ये थ्री सिक्सटी नाइन रुपीज़ का, थ्री फोर्टी नाइन का है, थ्री फोर्टी नाइन, दो सौ निन्यानवे, दो सौ उनचास। मतलब जो सेम प्रोडक्ट शुकन मॉल पे आपको पैंसठ रुपये का मिलेगा, वो लोग अमेजन पे जाकर के तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये तक का बेच रहे हैं।
आप समझो कितना ज्यादा प्रॉफिट निकाल रहे होंगे। तो शुकन मॉल ना सिर्फ dropshipping ही प्रोवाइड करते हैं, ई कॉमर्स प्रोडक्ट सप्लायर भी है और आप चाइना से भी प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करवा सकते हो। मान लो कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो आपको पसंद आ गया बट वो इंडिया में अवेलेबल नहीं है, चाइना में बिक रहा है, आप चाहते हो वो प्रोडक्ट इंडिया ला करके हम बेचें, तो आप शुकन मॉल पर रिक्वेस्ट कर सकते हो, ये चाइना से प्रोडक्ट को इंपोर्ट करवा करके आपको प्रोवाइड करवा सकते हैं। अब हमें शुकन मॉल के जरिए dropshipping करनी है, तो उसका सबसे पहला प्रोसेस तो ये है कि आपको इनके वेबसाइट पर जाकर के एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। सिंपली न्यू कस्टमर पे क्लिक करेंगे, देन आपको जाना होगा न्यू कस्टमर्स वाले सेक्शन पे और यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन दिया है, इस फॉर्म को आपको फिलअप कर देना है। इनका मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है एंड्रॉइड के लिए और आईओएस के लिए, तो आप चाहो तो मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। अब अकाउंट प्रॉपरली Signup करने के बाद आपको सिंपली अपने अकाउंट में लॉगिन करना होता है। तो यहाँ पर हम लॉगिन पर गए, ये रहा लॉगिन का ऑप्शन। आप अपने मोबाइल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन करोगे। जो मोबाइल नंबर आपने Signup के टाइम पे प्रोवाइड किया था, जो पासवर्ड क्रिएट किया था, उसी की हेल्प से आपको लॉगिन करना है। सिंपली हम अकाउंट में लॉगिन करते हैं। जब आप लॉगिन करोगे तो आपका नाम यहाँ पे दिखाई देगा। अब पहले चलते हैं अकाउंट वाले पेज पे, तो सिंपली आपको माय अकाउंट पे जाना है। अब माय अकाउंट पेज पे आकर के जो भी डिटेल्स आपके बारे में रह गई है आप उन सभी डिटेल्स को फिलअप कर दोगे। और इनकेस अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप जीएसटी नंबर भी यहाँ पे फिलअप कर सकते हो और जीएसटी क्लेम भी कर सकते हो। तो ये काफी बढ़िया फीचर है शुकन मॉल के साथ में कि अगर आप जीएसटी रजिस्टर्ड हैं तो आपको इवन सिंगल प्रोडक्ट का भी जीएसटी क्लेम करने का ऑप्शन मिलता है। जरूरी नहीं है कि आप अदर होलसेलर्स के साथ में काम करो और अगर आप उनसे माल खरीदते हो तो आप जीएसटी क्लेम कर पाओ, बट यहाँ पे आप सिंगल प्रोडक्ट का भी जीएसटी क्लेम कर सकते हो और अगर आप मल्टीपल ऑर्डर्स प्लेस करते हो तो उनका भी आप जीएसटी क्लेम कर सकते हो। और अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप एज अ इंडिविजुअल भी इनसे माल खरीद करके dropshipping कर सकते हो। ये दोनों फील्ड्स ऑप्शनल हैं। देन यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे देखो पासवर्ड चेंज का ऑप्शन है। यहाँ पर माय ऑर्डर में जाकर के जितने भी ऑर्डर्स आप प्लेस करोगे अपने कस्टमर के बिहाफ पे इनके प्लेटफॉर्म पे, वो सभी ऑर्डर्स यहाँ पे दिखाई देंगे। ऑर्डर डेट के साथ में डॉकेट नंबर, शिपमेंट सब कुछ यहाँ पे दिखाई देता है। इवन जो भी ऑर्डर आपने प्लेस किया होगा यहाँ पर dropshipping के लिए उसे आप ट्रैक भी कर सकते हो। तो अभी आगे मैं आपको बताऊंगा कि आप शिपमेंट के लिए कुरियर फैसिलिटी कैसे Signup करोगे और वो आपका प्रॉपर तरीके से आपके स्टोर के साथ इंटीग्रेट भी हो जाएगा। ना वापस चलते हैं अपने होम पेज पे। जब आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेते हो तो यहां पर देखो तीन टैब्स आपको दिखाई देते हैं। न्यू प्रोडक्ट इंक्वायरी, इस पर क्लिक करने पर आप चाइना से अगर कोई प्रोडक्ट वगैरह इंपोर्ट करवाना चाहते हो तो आप उस प्रोडक्ट का नाम, एक्सपेक्टेड क्वांटिटी, कुछ और इंस्ट्रक्शंस देने, कुछ और इन्फॉर्मेशन देनी है और जो प्रोडक्ट है उसकी इमेज यहाँ पे अपलोड करके सबमिट कर दो, तो ये चाइना से आपके लिए उस प्रोडक्ट को इंपोर्ट भी करवा करके देंगे। अब मान लीजिए आपके dropshipping स्टोर के ऊपर कोई एक ऑर्डर आया, हम वापस चलते हैं होम पेज पे और यहाँ पे काम करते हैं, सर्च करते हैं गार्लिक। जो सेम प्रोडक्ट हमने चूज किया है ना गार्लिक क्रशर, उसे यहाँ पे सर्च करने की कोशिश करेंगे। Here we go. तो यहाँ पर वो सेम प्रोडक्ट हमें मिल गया जो हमने Minea के हेल्प से रिसर्च करके सेलेक्ट किया था। इसका प्राइस आप देखो कितना दिखा रहा है, सेवेंटी फाइव रुपीज़, वो भी कटा हुआ है। एक बार इसे ओपन कर लेते हैं, हालांकि अभी ये आउट ऑफ स्टॉक हो गया, मतलब सेल्स अच्छी जनरेट हो रही है। तो देख रहे हो अब कितना प्राइस है, पचपन रुपये पर पीस का इसका प्राइस है, अठारह परसेंट जीएसटी लग जाएगा। कितना पहुंचेगा, मुश्किल से सेवेंटी या पचहत्तर रुपये के आसपास का ये प्रोडक्ट पड़ेगा आपको जीएसटी वगैरह सब मिला करके।
अगर मैं सेम प्रोडक्ट का प्राइस जो मतलब Minea पे हमने रिसर्च किया है, जो लोग पहले सेल कर रहे हैं, एक बार इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे चल के देखते हैं कि ये लोग कितने का सेल कर रहे हैं इस प्रोडक्ट को, तो इससे हमें थोड़ा सा आइडिया मिलेगा प्राइसिंग का कि हम एक्चुअल में इसको कितने प्राइस पे सेल कर सकते हैं। तो एक बार इसे ट्रांसलेट करते हैं इंग्लिश में और देखते हैं इंग्लिश में क्या प्राइस दिखाता है। ओके, तो यहाँ पे two four nine zero F T कुछ दिखा रहा है। एक बार कॉपी करके ना गूगल पे चेक करते हैं कि एक्चुअल में ये कितने का बिक रहा है। तो Hungary currency to I N R, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं इंडियन रुपीज़ में कितने का होता है ये। टू फोर नाइन ज़ीरो ऐसा कुछ पुट करना है। पाँच सौ अड़सठ रुपये का बिक रहा है, पचपन रुपये का प्रोडक्ट पाँच सौ अड़सठ रुपये का बिक रहा है। तो क्या आप चार सौ निन्यानवे रुपये का इसे इंडिया में नहीं बेच सकते? आराम से बिक जाएगा ये, है ना। And that is the reason Shukan mall एक बढ़िया होलसेल प्लेटफॉर्म है। आप यहाँ से इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की ना सारी इमेजेस भी डाउनलोड कर सकते हो। सिंपली डाउनलोड इमेज पे क्लिक करोगे और यहाँ पर देखो जिप फॉर्मेट में आप इसे पूरा का पूरा डाउनलोड कर सकते हो। एक्सट्रैक्ट करके जितनी भी इमेजेस यहाँ पे यूज़ की गई हैं गैलरी में है और जहाँ पर भी हैं, वो तमाम सारी मीडिया फाइल्स आपको हाई रेजोल्यूशन में मिल जाती है। ये देखो, आप इन्हें अपने एड्स वगैरह में यूज़ कर सकते हो, अपने dropshipping वेबसाइट पे भी यूज़ कर सकते हो। अलॉन्ग विद that इस प्रोडक्ट का हमें S K U I D भी यहाँ पे देखने को मिलता है, कितना वेट है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट की यहाँ पे पैकिंग डिटेल्स वगैरह सब देखने को मिल जाती है। एक कार्टून में 200 पीसेस पैक होते हैं और प्रोडक्ट की सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अलॉन्ग विद जब आप लिस्टिंग कंटेंट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देखो इस प्रोडक्ट का टाइटल क्या है, एच एस एन कोड भी आपको मिल जाएगा, वेट कितना आ रहा है, वॉल्यूमेट्रिक वेट भी यहाँ पे दिया है, डायमेंशन कितना है, लेंथ ब्रेड हाइट वगैरह में। अगर आप अमेजन या फ्लिपकार्ट पे लिस्ट करते हो तो किस कैटेगरी के अंदर ये जाएगा, कलर क्या है इसका, मटेरियल क्या है, और तमाम सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिलेगी। मतलब आपको इस चीज का हेडेक नहीं लेना पड़ेगा कि इस प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन कहाँ से मैं मैनेज करूं। सब कुछ आप यहाँ से कॉपी करके अपनी वेबसाइट पे यूज कर सकते हो। इवन अगर आप इनकी इमेजेस भी यूज करते हो, उनकी मीडिया फाइल्स अपनी वेबसाइट पे भी यूज करते हो, तो कोई कॉपीराइट क्लेम वगैरह आपकी वेबसाइट पे नहीं मिलने वाला है। तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है शुकन मॉल के साथ में। तो चलो एग्जाम्पल के तौर पर कोई एक प्रोडक्ट दूसरा देख लेते हैं। अभी हालांकि ये वाला जो गार्लिक क्रशर है तो आउट ऑफ स्टॉक है। मान लो dropshipping के जरिए आपके पास एक सेल आई है, कस्टमर ने आपकी dropshipping वेबसाइट के ऊपर ऑर्डर प्लेस किया है, पेमेंट भी कर दिया। मान लेते हैं ये वाला वो प्रोडक्ट है जो कस्टमर ने आपकी वेबसाइट से खरीदा है। अब आप कैसे प्रोसेस करोगे, उसके लिए सिंपली आपको पहले क्लिक करना होता है इस प्रोडक्ट के ऊपर। यहां पर आप ऐड टू कार्ट पे जाओगे, देन कार्ट में ये प्रोडक्ट ऐड हो चुका है। कार्ट पेज पे हमें विजिट करना होगा, व्यू कार्ट पे क्लिक करते हैं तो यहां पर देखो जीएसटी मिला करके एक सौ बयालीस रुपए का टोटल ये प्रोडक्ट पड़ता है। अगर आपके पास जीएसटी नंबर होगा तो ये बाईस रुपए आप जीएसटी क्लेम कर सकते हो। जीएसटी नंबर नहीं है तो फिर ये आपके पॉकेट से लग जाएगा। देन चेकआउट पेज पे हम जाएंगे और इस प्रोसेस को अच्छी तरह समझ लेना। ओके, तो यहाँ पर अभी आप देखो बिलिंग एंड शिपिंग इन्फॉर्मेशन में आप सारी अपनी डिटेल फिलअप कर दोगे। यहाँ पे स्टेट फिलअप कर देते हैं मध्य प्रदेश, ठीक है। देन यहाँ पर आप देखो अभी ऑप्शन क्या सेलेक्टेड है, होम डिलीवरी सेलेक्टेड है। तो शिपिंग वगैरह मिला के दो सौ इकसठ रुपए और साठ पैसे में ये प्रोडक्ट आपके घर पे डिलीवर होगा।
बट ये उस केस में होगा जब आप अपना खुद का ई कॉमर्स स्टोर रन कर रहे हो, आप प्रोडक्ट का स्टॉक करना चाहते हो, उसके बाद आप इसे सेल करोगे। हमारे केस में हमें dropshipping करनी है तो हमें यहाँ पे चूज करना होगा dropshipping वाला डिलीवरी ऑप्शन। अब जैसे मैंने ड्रॉपशिप देखो यहाँ पे चूज किया है, तो आप यहाँ पे कुछ कमेंट्स वगैरह ऐड कर सकते हो और यहाँ पर आपको शिपिंग लेबल अपलोड करना होता है। क्या चीज है शिपिंग लेबल, मैं आपको समझाता हूं। आपने कभी अमेजन से शॉपिंग करी है? जब आप अमेजन से कोई प्रोडक्ट मंगवाते हो तो जो आपका कुरियर आता है उसके ऊपर एक छोटा सा पेपर चिपका होता है व्हाइट कलर का। उस पेपर में एक बारकोड दिया होता है, प्रोडक्ट की सारी डिटेल दी होती है, कहां से वो प्रोडक्ट शिप हुआ है, आपका एड्रेस वगैरह सब कुछ दिया होगा, प्रोडक्ट की डिटेल टैबुलर फॉर्मेट में दी होती है और भी कई सारी जानकारी दी होती है। इसे हम शिपिंग लेबल कहते हैं। अगर आपके पास कोई ऑर्डर आपकी वेबसाइट पे आया है और आप उसे ड्रॉपशिप करवाना चाहते हो तो डेफिनेटली कस्टमर ने आपको पेमेंट पे कर दिया है, तो कस्टमर को लगेगा भाई कि आप उस प्रोडक्ट को डिलीवर करवाने वाले हो। लेकिन आप क्या करोगे, आप शुकन मॉल की वेबसाइट पे आते हो, यहां पर आप कस्टमर के बिहाफ पे पूरा ऑर्डर प्लेस करोगे। जैसे मैंने यहां पे इस तरह से प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड कर दिया है और सारी चीजें मेरे सामने आ गई। अब चूंकि शुकन मॉल वाले उस प्रोडक्ट को कस्टमर के एड्रेस पे आपके बिहाफ पे डिलीवर करने वाले हैं, तो आपको पहले वो शिपिंग लेबल जनरेट करना होता है। उस शिपिंग लेबल में कस्टमर की डिटेल होगी, प्रोडक्ट की सारी डिटेल होगी, जो कुरियर फैसिलिटी है उसका बारकोड वगैरह जनरेट होता है, वो सब कुछ उस पर रहेगा। तो शिपिंग लेबल कैसे क्रिएट करना है वो अभी आपको मैं आगे बताऊंगा। उस शिपिंग लेबल को आपको यहां पे अपलोड कर देना होता है। शुकन मॉल के पास वो शिपिंग लेबल पहुंच जाएगा, उसके बेसिस पे वो प्रोडक्ट को रेडी करेंगे, बॉक्स के अंदर पैक करेंगे, उस बॉक्स के ऊपर शिपिंग लेबल को चिपका दिया जाएगा और वो आपके बिहाफ पे कस्टमर के एड्रेस पे डिलीवर करवा देंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा प्रोसेस क्या है। सिंपल सा प्रोसेस है। कस्टमर ने आपको पे किया, आपने शुकन मॉल पे आके सेम ऑर्डर को प्लेस कर दिया, शिपिंग लेबल जनरेट किया कस्टमर के लिए और वो शुकन मॉल को दे दिया। अब शुकन मॉल वाले उस बॉक्स को पैक करके शिपिंग लेबल चिपका देंगे और कस्टमर के एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा। तो ये मॉडल बड़ा सिंपल सा है। एक दो बार अगर आप करोगे ना, एक दो ऑर्डर अगर आपके डिलीवर होंगे तो आपको पूरा इजिली समझ में आ जाएगा। अब हमारा अगला स्टेप क्या है, हमें एक dropshipping वेबसाइट क्रिएट करनी है। हमने प्रोडक्ट चूज कर लिया है, प्रोडक्ट कौन सा बेचेंगे मालूम हो गया है, ड्रॉपशिपर मिल गया जो हमारे प्रोडक्ट को कस्टमर तक डिलीवर करवाएगा। अब हमें वेबसाइट रेडी करनी है ताकि हम उस प्रोडक्ट को अपनी वेबसाइट पे पुट कर सकें और हमारी वेबसाइट पूरी व्हाइट लेबल होगी। मतलब कस्टमर को ये लगेगा भाई कि वो प्रोडक्ट भी हमारा ही है, कस्टमर को ये पता ही नहीं चलेगा कि वो प्रोडक्ट हम ड्रॉपशिप के जरिए उसे डिलीवर करवाने वाले हैं। अब वेबसाइट बनाने के कुछ स्टेप्स हैं, अगर हम इन्हें प्रॉपर तरीके से फॉलो करें तो आप बहुत ईजिली वेबसाइट बना सकते हो, आपको किसी को भी हायर करने की जरूरत नहीं है। आप इसे एक वेबसाइट भी कह सकते हो या लैंडिंग पेज भी कह सकते हो, क्योंकि यही वो एक वेब पेज होगा जहां पे यूजर आता है। मतलब जब वो आपके एड पे क्लिक करेगा तो आप उसे कहां लेकर के आओगे, हम एक वेब पेज पे लेके आते हैं जहां पर हमारे प्रोडक्ट की सारी डिटेल पड़ी होती है। इसीलिए हमें ये वेब पेज या लैंडिंग पेज या वेबसाइट बनाना जरूरी है। कैसे क्रिएट करते हैं, सबसे पहले हमें एक डोमेन नेम चाहिए होगा और एक वेब होस्टिंग चाहिए होगी।
डोमेन नेम आपके लैंडिंग पेज का यूआरएल होगा और वेब होस्टिंग आपके इस लैंडिंग पेज को इंटरनेट पे लाइव रखती है। तो इसके लिए सिंपली हम एक वेबसाइट ओपन करेंगे Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. ये मेरा रेफरल लिंक है, अगर आप इस लिंक को यूज करते हो तो आपको होस्टिंग में दस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, प्लस आपको डोमेन नेम एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा और एलिमेंटर प्रो जिसका एक्चुअल कॉस्ट फिफ्टी नाइन डॉलर्स है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो ये है Hostinger. वैसे इंडिया में कई सारी वेब होस्टिंग कंपनीज हैं जो होस्टिंग प्रोवाइड करती हैं, डोमेन नेम प्रोवाइड करती हैं, बट ज्यादातर कंपनी काफी एक्सपेंसिव है। Hostinger काफी सस्ती है और रिलायबल कंपनी है, सर्विस काफी बढ़िया है, सेफ एंड सिक्योर भी है। और वर्डप्रेस डॉट ऑर्ग पर ऑफिशियली Hostinger रिकमेंडेड है, यानी वर्डप्रेस की टीम खुद Hostinger को रिकमेंड करती है। आपको सिंपली वर्डप्रेस मेन्यू पे जाना है and then you have to click on WordPress hosting. इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, तीन प्राइसिंग प्लान हमें दिखाई देते हैं। आंख बंद करके जो सबसे बेसिक वाला है वो प्लान आप ले सकते हो। प्रीमियम प्लान सबसे सस्ता है, one forty nine rupees per month वाला। इसमें आप सौ वेबसाइट्स तक बना सकते हो, मतलब सौ डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स या डिफरेंट डिफरेंट लैंडिंग पेजेस आप इस प्लान में क्रिएट कर सकते हो। आपको बार बार होस्टिंग खरीदने की जरूरत नहीं है, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलती है, चलेगा। टोटल हंड्रेड जीबी का एसएसडी स्टोरेज है, फ्री बिजनेस ईमेल्स मिलते हैं, अनलिमिटेड फ्री एसएसएल मिलेगा। एसएसएल यानी सिक्योर सॉकेट लेयर। सबसे टॉप पे ये ऑप्शन आप देख रहे हो कनेक्शन सिक्योर वाला, ऐसा ही ऑप्शन आपकी भी वेबसाइट पे लग करके आएगा। इससे कस्टमर में ट्रस्ट बिल्ड होता है। अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, मतलब कितना भी आप ट्रैफिक भेजो, ऐसा कुछ यहाँ मेंशन नहीं है कि कुछ लिमिट है ट्रैफिक में, जितना चाहो उतना ट्रैफिक आप भेज सकते हो। और फ्री डोमेन नेम आपको फर्स्ट ईयर के लिए मिलेगा, जिसकी एक्चुअल कॉस्ट सात सौ निन्यानवे रुपए पर ईयर के आसपास होती है। एक साल के लिए आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। कई सारे और भी एडिशनल फीचर्स हैं, तो सिंपली हम इस प्लान को ऐड टू कार्ट करेंगे। तो ये आ गए हम कार्ट पेज पे। अब जो वेब होस्टिंग आप लेने वाले हो उसका ड्यूरेशन होता है, या तो आप एक महीने के लिए ले सकते हो, मैं कभी रेकमेंड नहीं करूंगा, बहुत महंगी पड़ती है, पांच सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ। एक महीने के बाद आपको फिर इतना रिन्यूअल प्राइस देना पड़ेगा, तो ये मत लेना। कम से कम आप बारह महीने की होस्टिंग लो, प्राइस भी बहुत कम पड़ेगा, या सीधा अड़तालीस मंथ की होस्टिंग भी आप ले सकते हो, अपने बजट के हिसाब से आप देख लेना। मैंने अड़तालीस मंथ्स लिया है, प्राइस सबसे कम पड़ता है पर मंथ के हिसाब से। तीन महीने की होस्टिंग मुझे एब्सोल्युटली फ्री इस प्लान में मिलेगी और भी कई सारे बेनिफिट्स हैं। अब यहां पर आकर के आप एक अकाउंट क्रिएट कर लेना, चाहो तो आप जीमेल से कर सकते हो, फेसबुक से कर सकते हो, या आप मैनुअल अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक बार ऑर्डर रिव्यू कर लेते हैं। मैंने अड़तालीस मंथ्स का प्लान यहाँ पे चूज किया हुआ है, जो पड़ता है सात हज़ार एक सौ बावन रुपए का। तीन महीने की होस्टिंग फ्री है, एक साल का डोमेन नेम फ्री है और हुइज प्राइवेसी प्रोटेक्शन भी फ्री मिलता है। मतलब जो मेरी पर्सनल डिटेल्स है, मेरा फोन नंबर है, मेरा एड्रेस है, मेरा ईमेल वगैरह है, सब इंटरनेट पे प्रोटेक्टेड रहेगा, कोई भी उसे नहीं निकाल पाएगा। तो इस तरह की प्रोटेक्शन भी हमें Hostinger में मिल जाती है। टैक्स वगैरह लगा करके चार साल की होस्टिंग कितने की पड़ रही है, आठ हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये छत्तीस पैसे। अब आपको यहाँ पे Coupon Code भी अप्लाई कर लेना है। पहले आप रेफरल लिंक यूज करना Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger, उसके बाद यहाँ पे Coupon Code अप्लाई करोगे SADDAM7, तो आपको दस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा। ये आप देखो टोटल प्राइस कितना है, सात हजार पांच सौ पचानवे रुपये बयालीस पैसे चार साल की वेब होस्टिंग का और एक साल का डोमेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इसमें लेफ्ट हैंड साइड पे कई सारे पेमेंट मेथड्स अवेलेबल हैं, जो भी पेमेंट मेथड आपके पास अवेलेबल है उसको चूज करके आप पेमेंट कर देना। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप यूपीआई या पेटीएम या फोन पे, गूगल पे के थ्रू पेमेंट करोगे, जब आप मोबाइल ऐप ओपन करोगे ना, हो सकता है यहाँ पे जो प्राइस आपको दिखा रहा है ना, इससे ज्यादा प्राइस आपको वहां पे दिखाएगा, मतलब मोबाइल ऐप में दिखाएगा। घबराना नहीं है, वो ऑटो पे का एक आरबीआई की तरफ से मैंडेट है कि Hostinger मैक्सिमम रिन्यूअल पे आपसे कितना चार्ज कर सकता है, तो अमाउंट उतना ही कटेगा जितना यहां पे मेंशन्ड है। जो अमाउंट आपको ऐप में दिखा रहा होगा ना, वो अमाउंट नहीं कटेगा, वो सिर्फ एक मैसेज होता है। सबमिट सिक्योर पेमेंट वाले बटन पे क्लिक कर देना, आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। अब एक प्रीमियम प्लगइन है, drag and drop based page builder है एलिमेंटर, जिसका एक्चुअल कॉस्ट 59 डॉलर्स है। वो मैं आपको एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करूंगा अगर आप मेरा रेफरल लिंक यूज करके Hostinger से वेब होस्टिंग लेते हैं। इसमें आपको भी फायदा है, मुझे भी फायदा है। एलिमेंटर प्रो आपको कैसे मिलेगा? जब आप वेब होस्टिंग परचेज करते हो तो Hostinger की तरफ से एक कंफर्मेशन ईमेल आपको आता है आपके ईमेल एड्रेस पे, उसका स्नैपशॉट ले लेना, उसमें मेंशन्ड होता है आपने कौन सा प्लान लिया है और डेट भी मेंशन्ड होती है किस डेट में आपको ईमेल रिसीव हुआ है। पूरा स्नैपशॉट ले लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को फिलअप करना, आपको वो स्नैपशॉट भी वहां पे अपलोड करना होगा। जैसे ही मेरी टीम के पास आएगा आपका मेल, मेरी टीम वेरीफाई कर लेगी और मैं आपको Elementor pro plugin free of cost provide कर दूंगा। तो हमने भाई वेब होस्टिंग तो ले ली है, अगला स्टेप है कि हमें अपना फ्री वाला डोमेन नेम भी क्लेम करना है जो हमें वेब होस्टिंग के साथ में मिला है। फ्री वाला डोमेन नेम क्लेम करने के लिए आपको पहले वेबसाइट ओपन करनी है hostinger dot in। इसके बाद टॉप राइट कॉर्नर पे लॉगिन का बटन है, इस पर आप क्लिक करोगे और अपने अकाउंट में आपको लॉगिन कर लेना है। तो ये मैंने अपने Hostinger के अकाउंट में लॉगिन कर लिया है। अब free of cost domain name कैसे मिलता है? मैं अपना फ्री वाला डोमेन पहले ही क्लेम कर चुका हूं, तो मुझे यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा है। बट जब आप फर्स्ट टाइम Hostinger अकाउंट में लॉगिन करोगे तो यहाँ पे ऐसा कुछ बटन बन करके आएगा, get your domain for free या claim your domain for free, ऐसा कुछ, उस पर क्लिक कर देना। तो मैं सिंपली डोमेन्स वाले मेन्यू पे जाऊंगा, गेट अ न्यू डोमेन पे क्लिक करेंगे। अब जो भी डोमेन नेम आपको चूज करना है अपने लैंडिंग पेज के लिए, उस डोमेन नेम को आप यहां सर्च करोगे। अगर वो डोमेन नेम किसी और ने पहले ही ले रखा होगा तो आप नहीं ले पाओगे, और अगर वो डोमेन नेम अवेलेबल है तो डेफिनेटली आप उसे ले सकते हो। तो यहां पे मान लीजिए मैं एक डोमेन नेम सर्च करता हूं, K I T C H E N H E L P dot com, kitchen help dot com search करते हैं, देखते हैं ये वाला डोमेन नेम अवेलेबल है क्या। तो यहां पर आप देखो kitchen help dot com is already taken, ये पहले से किसी और ने ले रखा है, मैं नहीं ले सकता। बट कुछ और सजेशंस मेरे सामने आ रहे हैं, जैसे किचन हेल्प डॉट आई ओ कह रहा है कि ये वाला डोमेन नेम ले लो, तीन हजार तीन सौ नौ रुपए का मुझे देगा। आपके एंड पे ना जो भी डोमेन डॉट कॉम वगैरह रहेगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट आप ले सकते हो। यहाँ पे बटन आ जाएगा get your domain for free, but मेरे एंड पे भाई पैसे दिखा रहा है मुझे, तो मैं इतना महंगा डोमेन नेम तो नहीं लूंगा। यहाँ पे कुछ और ऑल्टरनेटिव्स देख लेते हैं, जैसे ये वाला एक डोमेन नेम है किचन हेल्प डॉट ऑनलाइन, इस डोमेन नेम को चलो मैं ले लेता हूँ। Eighty nine rupees first year का पड़ेगा, तो सिंपली मैं बाय डोमेन पे क्लिक करूंगा, बट आपको बाय वगैरह करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक साल के लिए डोमेन नेम ले लेता हूँ, एट्टी नाइन रुपीज का पड़ेगा, कंप्लीट पेमेंट कर देते हैं। सो भाई मैंने सक्सेसफुली डोमेन नेम परचेज कर लिया है और ये मेरी देखो रजिस्ट्रेशन डिटेल्स दिखा रही है, मेरा नाम, email address, registered phone number और मेरा एड्रेस वगैरह। आपके एंड पे ना एक फॉर्म आ जाएगा, आपको उसको फिलअप करना होता है, सारी पर्सनल डिटेल्स आपसे मांगी जाएगी, लेकिन ये सारी पर्सनल डिटेल्स इंटरनेट से कंप्लीटली हिडन रहेगी, क्योंकि Hostinger में हमें who is privacy protection बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है।
अब हम सिंपली फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेंगे और ये डोमेन नेम हमारे अकाउंट के साथ रजिस्टर हो जाएगा। Now continue पे क्लिक करते हैं और ये डोमेन की सारी डिटेल्स हमारे सामने आ गई। Right now domain name active है। एक बार इस डोमेन को मैं ब्राउजर टैब में ओपन करके आपको दिखाता हूं। तो सिंपली कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे देखते हैं क्या दिख रहा है। अभी देखो कोई वेबसाइट बन के नहीं आ रही, सर्वर नॉट फाउंड आ रहा है, है ना। अब हमारा अगला स्टेप क्या है कि हमें अपने डोमेन नेम पर वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करते हैं, पहले आपको वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे जाना होगा। यहाँ पर ऐड और माइग्रेट अ वेबसाइट पर आप क्लिक करोगे, एक इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा सेटअप विजर्ड टाइप का। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, do you want to create और माइग्रेट अ वेबसाइट, क्या आप एक वेबसाइट बनाना चाहते हो? क्रिएट पे क्लिक कर दो एंड देन नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद किस टूल की हेल्प से वेबसाइट बनाओगे, ऑफ कोर्स वर्डप्रेस की हेल्प से बनाएंगे, ये ऑलरेडी सिलेक्टेड है, सेलेक्ट वर्डप्रेस पे क्लिक कर दीजिए। नाउ यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट के लिए या लैंडिंग पेज के लिए लॉगिन डिटेल्स क्रिएट करनी होती हैं। जो भी आपका ईमेल है वो पुट कर देना और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। What type of website do you want to build, किस तरह की वेबसाइट बनाने वाले हो, तो सिंपली यहाँ पे आप अदर चूज कर लेना एंड देन फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। अब जितने भी अदर ऑप्शंस आएंगे आपको सबको स्किप करते चलना है। इसे भी स्किप कर दोगे, इसे भी स्किप कर देना एंड मेक श्योर इस स्टेप पे हमें अपना डोमेन नेम चूज करना है, वो डोमेन नेम जिसके ऊपर हम लैंडिंग पेज बनाने वाले हैं, वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे। तो मेरा डोमेन नेम ऑलरेडी देखो यहाँ पे दिख रहा है, ये क्लिक करेंगे, सिलेक्ट हो गया एंड देन नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब देखो वर्डप्रेस इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है। कुछ ही सेकंड्स में वर्डप्रेस हमारे डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो जाएगा और जो अभी आपको सर्वर नॉट फाउंड यहाँ पे दिख रहा है ना, वर्डप्रेस इंस्टॉल होने के बाद एक यहाँ पे बेसिक सी वेबसाइट आपको दिखाई देगी। Here we go. So WordPress successfully हमारे डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो चुका है और अभी राइट नाउ देखो डोमेन स्टेटस मुझे क्या दिखा रहा है, kitchen help dot online will be accessible in thirty minutes. मतलब जस्ट अभी हमने डोमेन नेम परचेज किया है तो कुछ सेटिंग वगैरह चल रही होगी बैकएंड में, तीस मिनट के बाद हम इसे एक्सेस कर पाएंगे। बट ज़रूरी नहीं है कि तीस मिनट के बाद ही एक्सेस कर पाएं। एक बार हम कंफर्म कर लेते हैं, क्या पता वर्डप्रेस इंस्टॉल होकर हमारा डोमेन भी सेटअप हो गया हो। रिफ्रेश करके देखते हैं। अभी देखो हमारा डोमेन सेटअप नहीं हुआ है तो हमें आधे पौन घंटे वेट करना पड़ेगा। सो अभी आधे घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं। अभी एक बार फिर से इस पेज को रिफ्रेश करके हम देखते हैं। सो अभी भी सर्वर नॉट फाउंड आ रहा है। कई बार ये ब्राउजर की कैश मेमोरी की वजह से भी होता है, तो एक बार दूसरे ब्राउजर में हम साइट को ओपन करके देखते हैं। तो देखो यहाँ पे गूगल क्रोम ब्राउज़र मैंने यूज़ किया है और एक डिफ़ॉल्ट पेज बन करके आ गया। तो ये मतलब कैश मेमोरी का इशू है, जो मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र है उसकी कैश मेमोरी की वजह से हमें प्रीवियस वर्जन दिखाई दे रहा था। तो ये हमारा बेसिकली एक बेसिक सा वेब पेज बन करके आ गया। अब हमें इसे कस्टमाइज़ करना होगा। तो पहले आपको डोमेन नेम के आगे forward slash W P minus admin लगाना है ताकि आप अपनी वेबसाइट में लॉग इन कर सको। ओके, तो यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड मांग रहा है। सेम यूजर नेम और पासवर्ड जो हमने वर्डप्रेस के इंस्टॉलेशन टाइम पे क्रिएट किया था। सो, मैंने सक्सेसफुली अपने वर्डप्रेस अकाउंट में लॉगिन कर लिया। अब यहाँ से आप अपना लैंडिंग पेज वगैरह इजीली क्रिएट कर सकते हो। अब हमारे प्लान के हिसाब से हमने वर्डप्रेस तो इंस्टॉल कर लिया, अब हमें WooCommerce shopping cart plugin install करना है और एक प्रोडक्ट बनाना है गार्लिक क्रशर प्रोडक्ट, ठीक है। तो पहले हम वू कॉमर्स प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे। सिंपली आपको प्लगइन्स में जाना है, ऐड न्यू पे क्लिक करना है। जो जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ बस उन्हें फॉलो करते जाइएगा, बहुत क्विकली आप अपना लैंडिंग पेज बना लोगे। तो यहाँ पर हमें सर्च करना है वू कॉमर्स। ये एक शॉपिंग कार्ट प्लगइन है जो आपकी बेसिक वेबसाइट को fully featured e commerce store में कन्वर्ट कर देता है, क्योंकि आखिरकार हमें ऑर्डर्स अपनी वेबसाइट पर रिसीव करने हैं। तो सबसे पहला प्लगइन है वू कॉमर्स। आप सिंपली इंस्टॉल करके इस प्लगइन को एक्टिवेट करो। एक सेटअप विजर्ड आएगा, उस सेटअप विजर्ड को आपको प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करना है। Okay, let's activate this plugin. Alright, so WooCommerce plugin successfully हमारी वेबसाइट में एक्टिवेट हो चुका है। एक बार सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर कुछ बेसिक सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आप अपना एड्रेस वगैरह यहाँ पे फिलअप कर सकते हो। मैं सिंपली फिलअप कर देता हूँ अपना डिफॉल्ट एड्रेस। किस कंट्री में हो आप, तो मैं यहाँ पे इंडिया चूज़ करूँगा, I N D I A India, और इंडिया में मैं हूँ मध्य प्रदेश से, तो मैंने यहाँ पे चूज़ किया इंडिया मध्य प्रदेश। इसके बाद कूपन वाला सिस्टम हमें नहीं चाहिए तो हम सिंपली इसे डिसेबल कर देंगे। करेंसी हमारे स्टोर पे क्या रहने वाली है उस करेंसी को आप यहाँ से सेट कर दोगे। मैं प्रोडक्ट सेल करूँगा इंडियन रुपीज़ में, तो यहाँ पे मैं आई एन आर चूज़ करूँगा या I N D I A N Indian rupee, ठीक है। इसके बाद सेव चेंजेस पे आपको क्लिक कर देना है। तो पहले हमने करेंसी सेट कर दिया है, अपने स्टोर का एड्रेस वगैरह यहाँ पे हमने फिलअप कर दिया। इसके बाद आपको जाना है ईमेल्स में। अगर कोई भी कस्टमर आपकी वेबसाइट पे एक ऑर्डर प्लेस करता है तो उसका ऑर्डर नोटिफिकेशन किस ईमेल पे जाएगा वो आपके पास आना चाहिए। तो आप अपना ईमेल एड्रेस यहाँ से सेट कर सकते हो। जैसे न्यू ऑर्डर का नोटिफिकेशन किस ईमेल पे जाएगा, इस वाले ईमेल पे जाएगा जो मेरा ईमेल एड्रेस है। आप चाहो तो ईमेल चेंज भी कर सकते हो। सिंपली मैनेज पे हम क्लिक करेंगे और कोई अदर ईमेल एड्रेस अगर आप पुट करना चाहो तो यहाँ पे पुट कर सकते हो। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। इसी तरह से कई और भी नोटिफिकेशंस जाते हैं, जैसे कि कैंसल्ड ऑर्डर का नोटिफिकेशन इस ईमेल पे जाएगा, फेल्ड ऑर्डर का इस पे जाएगा एंड सो ऑन। अब हमें एक नया प्रोडक्ट क्रिएट करना है। प्रोडक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, यहाँ पर देखो प्रोडक्ट्स टैब आपको दिख रहा होगा, सिंपली ऐड न्यू पे क्लिक कर देना। अब एक काम करते हैं, न्यू टैब में शुकन मॉल ओपन कर लेते हैं, S H U K A N M A double L dot com, इसे ओपन करते हैं और यहाँ पे सेम प्रोडक्ट फाइंड आउट कर लेते हैं, G A R L I C. तो ये है वो प्रोडक्ट, इसे ओपन करेंगे। प्रोडक्ट का टाइटल ये रहा, सिंपली इसे हम कॉपी कर लेते हैं। Let's copy it from here and title आपको इस वाले बॉक्स के अंदर पेस्ट कर देना होता है इस तरह से। इसके बाद ये वाला ऑप्शन आप चाहो तो छोड़ सकते हो। देन आफ्टर आपको प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में आना है। यहाँ पे आप प्रोडक्ट का लॉन्ग डिस्क्रिप्शन पुट करते हो। तो लॉन्ग डिस्क्रिप्शन क्या है हमारे पास, ये सारा लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है। आप सिंपली इसको यहाँ से उठा लो, कॉपी कर लो एंड देन आफ्टर हम लॉन्ग डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर इसे पेस्ट कर देंगे। अपने हिसाब से आप इसको थोड़ा बहुत ऑर्गेनाइज वगैरह भी कर देना, जैसे कि हम यहाँ पर इसे बोल्ड कर देते हैं, मतलब थोड़ा फॉर्मेटिंग वगैरह अपने हिसाब से आप कर लेना। इस टेक्स्ट को मैंने बोल्ड कर दिया एंड इसको भी हम बोल्ड कर लेते हैं। ओके, देन आफ्टर सबसे नीचे आपको मिलेगा प्रोडक्ट शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। इसके अंदर आप कुछ पंच लाइंस प्रोडक्ट के बारे में लिख सकते हो, मतलब कुछ चीज़ें जो हाईलाइट आप करना चाहो। तो मेरे पास यहाँ पे चार पॉइंट्स है, जैसे प्रीमियम क्वालिटी है, प्रेस एंड पील्ड है, मतलब जो लॉन्ग डिस्क्रिप्शन में एक्सप्लेन किया था ना, जो बोल्ड टेक्स्ट है वही मैंने शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में पुट कर दिया।
अब इस वाले बॉक्स के अंदर आप प्राइस पुट करते हो। जैसे कि मान लो हम ऐसा कुछ दिखाना चाहते हैं कि जो प्रोडक्ट है ना उसका एक्चुअल प्राइस था सिक्स एटी नाइन रुपीज़ और हम उसे सेल प्राइस से बेच रहे हैं फोर नाइन्टी नाइन में। तो आप इस तरह से प्राइस पुट करते हो। रेगुलर प्राइस के अंदर आप मतलब जो ओरिजिनल प्राइस होता है वो पुट करते हो और सेल प्राइस के अंदर आप वो प्राइस पुट करोगे जिस प्राइस पे आप इस प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हो, ठीक है। तो मेन प्राइस ये वाला रहेगा। अब देन आफ्टर आपको राइट हैंड साइड पे इमेज का ऑप्शन मिलता है, ये है सेट प्रोडक्ट इमेज। तो इस पर आपको क्लिक करना है। सिंपली सेलेक्ट फाइल्स में जाइए और जहां पर भी आपने फोल्डर में इमेजेस को डाउनलोड कर रखा है, तो यहां पर लेट से इस वाली इमेज को एज अ मेन इमेज ले लेते हैं। मैंने ओपन कर लिया तो ये मेन इमेज के तौर पे लोड हो जाएगी। सेट प्रोडक्ट इमेज पे क्लिक कर दीजिए, ये मेन इमेज आ गई। देन आफ्टर अगर आप और भी इमेजेस ऐड करना चाहो एज अ गैलरी तो आप simply add product gallery images पे जाओ, अपलोड फाइल्स में जाना है, सेलेक्ट फाइल्स पे जाइए और सारी इमेजेस को आप सेलेक्ट कर सकते हो। बस उस वाली इमेज को हम छोड़ देते हैं एंड देन ओपन कर लेंगे। और एक और इमेज रह गई है तो फिर से अपलोड फाइल्स में चलते हैं, इस थंब के अंदर ये वाली इमेज, इसे भी ओपन कर लेते हैं। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इमेजेस हम दिखाएंगे उतने ही ज़्यादा प्रोडक्ट के बिकने के चांसेस हैं, क्योंकि कस्टमर को ना ज़्यादा से ज़्यादा क्लैरिफिकेशन मिल जाता है प्रोडक्ट का, ठीक है। तो ये मैंने सारी की सारी इमेजेस यहाँ पे सेलेक्ट कर ली हैं। इसके बाद ऐड टू गैलरी पे क्लिक कर दीजिए, ये एज अ गैलरी दिखाई देगी। यहाँ पे कैटेगरी क्रिएट कर सकते हो, let's say crusher and then add new category. इसके बाद सिंपली आपको पब्लिश कर देना है, हमारा प्रोडक्ट बन गया। देखो प्रोडक्ट पब्लिश्ड, व्यू प्रोडक्ट। एक बार न्यू टैब में मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह का देखो ये प्रोडक्ट हमारी वेबसाइट पे दिखाई देगा। अब I know ये पेज उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, बट कोई दिक्कत नहीं है। हम यूजर को ऐड पे क्लिक करवा के डायरेक्टली इस वाले पेज पे नहीं लेके आएंगे, हम एक खूबसूरत सा लैंडिंग पेज क्रिएट करेंगे और उस पर यूजर को लेकर के आएंगे। यूजर उस लैंडिंग पेज पे इजीली कन्विंस हो जाएगा, फिर इस वाले पेज पे आके वो ऑर्डर को प्लेस कर सकता है, ठीक है। तो हमारे प्लान के हिसाब से अगला काम हमें क्या करना है, हमें थीम और प्लगइन इंस्टॉल करना है। कौन सी थीम इंस्टॉल करेंगे? सिंपली अपीयरेंस में आपको थीम्स में जाना है और यहाँ पर हम इंस्टॉल करने वाले हैं एस्ट्रा थीम। एस्ट्रा काफ़ी कमाल की थीम है, फ्री ऑफ कॉस्ट है और लाइट वेट थीम है। सो ये रही वो एस्ट्रा थीम। सिंपली इंस्टॉल करके इस थीम को भी हम एक्टिवेट करेंगे। अगर आपको थीम यहाँ पे नहीं दिखाई देती है तो आप इस सर्च बॉक्स में एस्ट्रा टाइप करके इस थीम को सर्च कर सकते हो। ओके, सो थीम को एक्टिवेट कर देते हैं। अब जैसे हम थीम को एक्टिवेट करेंगे, जो हमारा ये पेज है ना, बेसिकली इसका डिजाइन थोड़ा चेंज हो जाएगा। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखो थीम एक्टिवेट हो गई है ना। अब इस पेज को अगर मैं एक बार रिफ्रेश करूंगा तो इस पेज का डिजाइन देखो चेंज हो गया। तो थीम बेसिकली आपके वेब पेज के लैंडिंग पेज का जो डिजाइन है ना उसे डिफाइन करती है, ठीक है। अब इसके बाद हमें कुछ प्लगइन्स इंस्टॉल करने हैं, तो सिंपली प्लगइन्स में ऐड न्यू प्लगइन पे चलते हैं और यहाँ पे हम दो प्लगइन इंस्टॉल करेंगे। एक एलिमेंटर का फ्री वर्जन इंस्टॉल करेंगे और दूसरा एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन जो मैंने आपको प्रोवाइड किया है। तो पहले आपको एलिमेंटर का फ्री वर्जन यहाँ पे सर्च करना है, E L E M E N T O R Elementor. Elementor का प्रीमियम वर्जन तभी काम करेगा जब एलिमेंटर का फ्री वर्जन पहले से ही आपकी वेबसाइट पे एक्टिव है। तो ये रहा एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर, पहले आप इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करोगे। सो हमने एलिमेंटर का फ्री वर्जन तो इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लिया, अब हमें एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन भी इंस्टॉल करना है। प्रीमियम वर्जन मैंने आपको डॉट जिप फॉर्मेट में प्रोवाइड किया हुआ है, तो आप सिंपली उस प्लगइन को अपलोड करोगे।
ऐड न्यू प्लगइन पे हम क्लिक करेंगे, देन आपको अपलोड प्लगइन में जाना है, चूज फाइल पे क्लिक कीजिए और जहां पर भी आपने प्रीमियम वर्जन डाउनलोड कर रखा है आप उसे अपलोड कर लोगे। तो कुछ इस तरह का देखो एलिमेंटर प्रो आपको दिखाई देगा। सिंपली आप ओपन या अपलोड कर लेना, इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर देना। तो ये हमने एलिमेंटर का प्रो वर्जन भी एक्टिवेट कर दिया। अब यहाँ पर कनेक्ट एंड एक्टिवेट का ऑप्शन आ रहा है, मतलब इस एलिमेंटर प्रो प्लगइन को एलिमेंटर डॉट कॉम के सर्वर से हमें कनेक्ट करना पड़ेगा। उसके लिए हमारे पास प्रीमियम अकाउंट होना चाहिए, मतलब जो फिफ्टी नाइन डॉलर वाला अकाउंट है वो होना चाहिए। आप क्या करोगे, एक्टिवेट करने के लिए आपको मेरी टीम को अपने वर्डप्रेस का लॉगिन डिटेल प्रोवाइड करना पड़ेगा। मतलब जो आपने वर्डप्रेस इंस्टॉल किया है ना, वर्डप्रेस का लॉगिन आईडी पासवर्ड वो प्रोवाइड करना होगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ईमेल मेंशन किया हुआ है, उसी ईमेल पे आप अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट का लॉगिन डिटेल शेयर कर देना, तो मेरी टीम हमारे एंड से एलिमेंटर प्रो को एक्टिवेट कर देगी और जो ओरिजिनल वर्जन होता है वही आपके वेबसाइट पे एक्टिवेट किया जाएगा, ताकि कोई वायरस वगैरह का चक्कर ही ना रहे। अब देखो आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट का लॉगिन डिटेल आखिर हमें क्यों चाहिए होता है एलिमेंटर प्रो को एक्टिवेट करने के लिए। इसको एक्टिवेट करने का एक ही प्रोसेस है, कनेक्ट एंड एक्टिवेट पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमें एलिमेंटर डॉट कॉम के जो होम पेज है उस पर लेकर के जाएगा। मुझे अपने अकाउंट में लॉगिन करना पड़ेगा, जो मेरा प्रीमियम अकाउंट एलिमेंटर डॉट कॉम पे बना हुआ है। मैं सिंपली लॉगिन करूंगा, उसके बाद ही ये प्लगइन एक्टिवेट हो पाता है। तो यहाँ पर ही मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है, हमारे पास एजेंसी वर्जन है। तो इस तरह से देखिए हमें लाइसेंस को एक्टिवेट करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एलिमेंटर सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। अब अगला स्टेप क्या है, आपको सिंपली पेजेस में जाना है, ऐड न्यू पेज पे क्लिक करना है। इस बॉक्स को हम बंद करेंगे, यहाँ पे पेज का हम नाम दे सकते हैं जैसे कि garlic crusher. Then top right corner पे यहाँ पे आपको एस्ट्रा थीम की कुछ सेटिंग्स मिलती हैं, इस पर आप क्लिक करोगे। कंटेनर लेआउट में आपको कर देना है फुल विद, साइड बार में आपको कर देना है no side bar, and disable elements में आपको करना है डिसेबल बैनर एरिया। इसके बाद पब्लिश कर दीजिए और फिर से पब्लिश कर दीजिए। हमने एक ब्लैंक पेज पब्लिश किया है। अब आपको एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करना है। एलिमेंटर प्लगइन की पूरी स्क्रीन लोड हो जाएगी और यहां पर मैं आपको एक टेम्पलेट प्रोवाइड करूंगा, बस आपको क्लिक करके अपलोड कर देना है और पूरा वेब पेज आपका रेडी हो जाएगा। पहले इस नेविगेटर को हम बंद कर देते हैं। अब सिंपली आपको इस फोल्डर वाले आइकॉन पे क्लिक करना होता है। देन ये रहा अपलोड वाला ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करोगे, सेलेक्ट फाइल पे जाना और मैंने आपको ये वाली फाइल प्रोवाइड की हुई है, गार्लिक क्रशर टेम्पलेट, ठीक है। तो आप सिंपली इस फाइल को ओपन करके अपलोड कर देना, कंटिन्यू कर देना, ठीक है, एंड इनेबल एंड इंपोर्ट कर दीजिए। ऑल राइट, सो देखो ये टेम्पलेट अपलोड हो चुका है। अब सिंपली आपको इंसर्ट पे क्लिक करना होता है और देखो पूरा का पूरा वेब पेज हमारा रेडी हो गया, ठीक है। तो एक क्लिक में आप सीधे टेम्पलेट को इंपोर्ट करके पूरा का पूरा वेब पेज रेडी कर सकते हो। इस पेज को मैंने डिजाइन किया हुआ है आपके लिए, आप सिंपली एक क्लिक में इंपोर्ट कर लेना। जब बंदा ऐड पे क्लिक करेगा ना तो इसी वाले पेज के ऊपर आएगा। यहाँ पर हमने प्रोडक्ट की सारी डिटेल्स पुट कर रखी है, कितने का प्रोडक्ट है, क्या नाम है एंड सो ऑन। अगर आपको कोई भी चेंजेस करने हैं, जैसे मान लो ये फॉन्ट कलर ब्लू दिखा रहा है, आपको इसे ब्लैक करना है, तो पहले आप सिंपली पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करना, लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग ओपन हो जाएगी, स्टाइल पे आपको जाना होता है और ये टेक्स्ट कलर जो आपको दिया हुआ है यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हो। देखो मैंने ब्लैक कर दिया है ना। इसी तरह से ये वाला टेक्स्ट है, अगर इसका कलर भी आपको ब्लैक करना है, क्लिक कीजिए, स्टाइल पे जाओ, टेक्स्ट कलर में जा करके यहाँ से इसको ब्लैक कर सकते हो या रेड ब्लू जैसा करना हो वैसा कर सकते हो। तो हर एक हेडिंग का कलर हम ब्लैक कर देते हैं फटाफट।
ऑल राइट, सो मैंने पूरे पेज को देखो अपडेट कर दिया है, हेडिंग के कलर को मैंने चेंज कर दिया। अगर आप किसी भी हेडिंग के टेक्स्ट को चेंज करना चाहो, कोई भी टेक्स्ट अगर आपको चेंज करना है, सिंपली आप उस पर क्लिक करोगे, पेंसिल पे क्लिक करना, उसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। स्टाइल टैब से पहले दिया होता है कंटेंट टैब, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो देखो इस बॉक्स के अंदर आप जो कुछ भी टाइप कर दोगे, डिलीट कर दोगे या ऐड करोगे, वो यहाँ पे दिखने लग जाएगा। मान लो मुझे यहाँ पे ऐसा करना है, किचन वेयर्स करना है, तो मैं एस टाइप करूंगा, देखो एस यहाँ पे दिखने लग गया। कोई और वर्ड ऐड करना है, जैसे टू इन वन था, मुझे थ्री इन वन करना है, तो मैं यहाँ पे थ्री टाइप करूंगा, थ्री इन वन हो गया, ठीक है। और इतना करने के बाद आपको इसे अपडेट भी करना होता है, तभी जो चेंजेस आप करते हो ना इस पेज पे, वो आपके लैंडिंग पेज पे लाइव होते हैं। अब एक काम करते हैं, न्यू टैब में अपनी वेबसाइट फिर से ओपन करते हैं, kitchen help dot online forward slash W P minus admin, ठीक है। वर्डप्रेस का डैशबोर्ड वापस ओपन करते हैं। अब हमें जाना है प्रोडक्ट्स में और ऑल प्रोडक्ट्स पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा प्रोडक्ट है। यहाँ पर देखो इस प्रोडक्ट को अगर मैं देखना चाहूँ तो मैं सिंपली व्यू पे क्लिक करूंगा तो इस प्रोडक्ट का ये वाला पेज ओपन हो जाता है और सबसे टॉप पे ये लिंक दिया हुआ है, इस लिंक को हमें यहाँ से कॉपी कर लेना है। अब वापस अपने लैंडिंग पेज पे आते हैं, मतलब जो एलिमेंटर वाला पेज ओपन था, मैं चाहता हूँ कोई भी यूजर जब बाय नाउ पे क्लिक करे तो हमारा वो वाला पेज ओपन होना चाहिए। कौन सा पेज? जो हमारे प्रोडक्ट वाला पेज है। तो बड़ा सिंपल है, बाय नाउ को आप सिंपली एडिट करो यहाँ से, कंटेंट टैब में लिंक वाला बॉक्स है, हैशटैग को हटा करके आप उस लिंक को बस यहाँ पे पेस्ट कर दोगे। सिमिलरली आपको हर एक बटन में यही काम करना है, हैशटैग हटा करके और आप लिंक पेस्ट करते जाओगे। ये सारे बटन्स में आपको करना होता है, कोई भी बटन देखिए छूटने ना पाए। इसके बाद हम पेज को अपडेट कर देते हैं और एक बार अपने होम पेज को चेक करते हैं। हमारा होम पेज कैसे ओपन होगा, यहाँ पे आप क्लिक करोगे और व्यू पेज को न्यू टैब में ओपन करके देख लेते हैं। तो देखो ये हमारा लैंडिंग पेज कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। जब बंदा ऐड पे क्लिक करेगा ना तो इसी पेज के ऊपर आएगा। जैसे कोई यूजर बाय नाउ पे क्लिक करेगा तो वो सीधा प्रोडक्ट वाले पेज पे आता है। ऐड टू बास्केट पे क्लिक करके ये प्रोडक्ट कार्ट में ऐड हो जाएगा, फिर चेकआउट पेज आ जाएगा और बंदा पेमेंट करके सक्सेसफुली ऑर्डर को प्रोसेस कर देगा। ठीक है, अब अगला काम हमें क्या करना है, ये हेडर है ना, हेडर सही नहीं लग रहा है, हेडर को हमें फिक्स करना है। हेडर फिक्स करने से पहले, मतलब हेडर को बढ़िया बनाने से पहले हमें मेन्यू क्रिएट करने होते हैं। तो वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में और कुछ पेजेस हम क्रिएट करते हैं। ऐड न्यू पेज पे क्लिक करेंगे, जैसे अबाउट अस पेज है, होम पेज है, कॉन्टैक्ट अस पेज है, डिस्क्लेमर है, प्राइवेसी पॉलिसी है, ऐसे कई सारे पेजेस आप क्रिएट कर सकते हो और उन सभी पेजेस के लिए कंटेंट आप चैट जीपीटी से भी लिखवा सकते हो। तो यहाँ पे पेज क्रिएट करता हूँ जैसे कि अबाउट अस, ठीक है, पब्लिश कर देते हैं। ये हालांकि ब्लैंक पेज है, इस पर आप जो भी कंटेंट चैट जीपीटी से लिखवाते हो उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दोगे ना तो वो अबाउट अस पेज पे दिखने लग जाएगा। तो एक पेज मैंने अबाउट अस पेज क्रिएट किया, दूसरा पेज फिर से क्रिएट करना है मुझे, तो यहाँ फिर से ऐड न्यू पेज पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे मान लीजिए कॉन्टैक्ट अस, ये वाला पेज क्रिएट करते हैं, पब्लिश करेंगे और कॉन्टैक्ट अस पेज हमारा बन जाएगा। इसी तरह से आप जितने चाहो उतने पेजेस क्रिएट कर सकते हो। कुछ लीगल पेजेस भी होते हैं, तो मैं एक बार फटाफट उन सभी लीगल पेजेस को क्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ। कंटेंट आप चैट जीपीटी से जनरेट करवा लेना, ठीक है। जैसे डिस्क्लेमर होना चाहिए, D I C L A I M E R disclaimer.
इसे मैं पब्लिश करूंगा। एक पेज बन जाएगा हमारा रिफंड पॉलिसी का। dropshipping business में ये पेज भी ज़रूरी है। एक हो जाएगा हमारा शिपिंग पॉलिसी। रिफंड वाले पेज में रिटर्न पॉलिसी वगैरह भी मेंशन कर देना, ठीक है। इसी तरह से एक पेज और ऐड कर देते हैं टर्म्स एंड कंडीशंस वाला, टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है, पब्लिश कर दिया। तो हमने काफ़ी सारे पेजेस यहाँ पे क्रिएट कर लिए हैं, सारे ब्लैंक पेजेस अभी बनाए हैं, कंटेंट आप अपने हिसाब से पुट कर लेना। अबाउट अस पेज हो गया, इसके बाद कॉन्टैक्ट अस पेज है, डिस्क्लेमर पेज है, गार्लिक क्रशर नाम का एक पेज हमने बनाया था जो हमारा मेन लैंडिंग पेज रहेगा, and then after shipping policy, refund policy, terms and conditions. अच्छा, कुछ पेजेस पहले से बने हुए हैं, जैसे बास्केट पेज है, चेकआउट पेज है, देन माय अकाउंट है एंड शॉप पेज है। जब आप वू कॉमर्स प्लगइन को इंस्टॉल और एक्टिवेट करते हो और सेटअप करते हो ना, तो ये पेजेस बाय डिफॉल्ट अपने आप क्रिएट हो जाते हैं, सिस्टम पेजेस होते हैं। तो इनमें से किसी भी पेज को आपको डिलीट नहीं करना है। अब हम मेन्यू क्रिएट करते हैं, अपीयरेंस में जाते हैं, मेन्यूज पे क्लिक करेंगे, एक मेन्यू ग्रुप बनाते हैं मेन मेन्यू नाम का, यहाँ पे एक नाम दे देते हैं मेन मेन्यू, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। एंड प्राइमरी मेन्यू जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिर क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करते हैं। अब जो भी मेन्यूज आप टॉप में यहाँ पे दिखाना चाहते हो उन सभी मेन्यूज को आप यहाँ से ऐड करते जाओ। जैसे मैं टॉप में दिखाना चाहता हूँ अबाउट अस, तो ये अबाउट अस आ जाएगा। इसके बाद मैं बास्केट दिखाना चाहता हूँ, ये बास्केट चलो हटा देते हैं, कॉन्टैक्ट अस दिखाना चाहता हूँ और गार्लिक क्रशर वाला जो मेन हमारा लैंडिंग पेज है उसका लिंक पुट करना है। ऐड टू मेन्यू पे क्लिक कर दीजिए, ये तीनों मेन्यूज यहाँ पे क्रिएट हो गए। इनका ऑर्डर आप इस तरह से चेंज करोगे तो सबसे पहले गार्लिक क्रशर आएगा, फिर अबाउट अस आएगा, फिर कॉन्टैक्ट अस आएगा। इसके बाद सेव मेन्यू पे क्लिक कर देते हैं एंड देन अपने फ्रंट पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। ये देखो मेन्यूज हमारे बन गए, ये हमारे कस्टम मेन्यूज हो गए। अब हेडर सही नहीं लग रहा है, आप हेडर अपने हिसाब से या तो क्रिएट कर सकते हो या फिर मैं ऑलरेडी इसका भी टेम्पलेट आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। इस टेम्पलेट को आप एक क्लिक में इंपोर्ट करके अमेजिंग हेडर बना सकते हो। तो वापस आपको वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाना होता है, एक बार इस पेज को अब हम बंद कर देते हैं। ओके, वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में चलते हैं। नाउ कस्टम हेडर क्रिएट करने के लिए पहले आपको टेम्पलेट्स में जाना होगा, थीम बिल्डर पे आप क्लिक करोगे और ये सिर्फ एलिमेंटर प्रो में ही काम करता है। हेडर बनाना है तो आपको हेडर चूज करना है, प्लस पे आप क्लिक करोगे, फिर से एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपलोड पे जाना है। एक टेम्पलेट मैंने हेडर के लिए भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है, ये है गार्लिक क्रशर हेडर टेम्पलेट, ठीक है। तो आप सिंपली इसको अपलोड या ओपन कर लेना एंड ये आ गया आपका टेम्पलेट, इंसर्ट कर दीजिए। तो देखो ये हमारा पूरा का पूरा हेडर रेडी हो गया है। बाय नाउ वाला बटन दिया हुआ है, इसके अंदर फिर से आप प्रोडक्ट पेज का लिंक लगा दोगे। सिंपली कॉपी करते हैं, ये बटन की सेटिंग मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन की है, हैशटैग हटा करके हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं प्रोडक्ट पेज का लिंक, ठीक है। मेन्यूज अपने आप यहाँ पे आ गए और इस लोगो को आप चेंज कर सकते हो। सिंपली आप पेंसिल पे क्लिक करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे देखो इमेज का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे चूज इमेज पे क्लिक करके आप अपनी कस्टम इमेज भी अपलोड कर सकते हो। सिमिलरली जो हमारा होम पेज है ना, मतलब जो लैंडिंग पेज है, ये वाला पेज, कोई भी इमेज अगर आपको चेंज करनी है बस उस पर क्लिक कर देना, लेफ्ट हैंड साइड पे बिल्कुल इसी तरह से ऑप्शन आएगा। जैसे यहाँ पे लोगो है ना, लोगो भी एक तरह की इमेज होती है। जब मैंने पेंसिल पे क्लिक किया, देखो लेफ्ट हैंड साइड पे ऑप्शन मुझे दे रहा है चूज इमेज का, तो मैं दूसरी इमेज अपलोड कर सकता हूँ। इसी तरह से आप प्रोडक्ट्स की इमेजेस भी अपने हिसाब से चेंज वगैरह कर सकते हो। तो फिलहाल अभी कोई लोगो मैं यहाँ पे नहीं अपलोड कर रहा हूँ, जो लोगो है वो एज इट इज छोड़ दूंगा। अगर आपको अपना लोगो डिजाइन करना है और आपको नहीं मालूम कैसे डिजाइन करते हैं, तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ डिटेल में कि आप कैसे लोगो या ग्राफिक डिजाइनिंग कर सकते हो बिना ग्राफिक डिजाइनिंग स्किल के। इस वीडियो को जाकर देखिएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अमेजिंग ग्राफिक्स और लोगोज बिना ग्राफिक डिजाइनिंग स्किल के आप कैनवा की हेल्प से इजीली डिजाइन कर पाओगे। तो इस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद पब्लिश पे क्लिक करना होता है एंड मेक श्योर यहां पे आपको ऐड कंडीशन जरूर करना है, इंक्लूड और एंटायर साइट ही रहना चाहिए ताकि जो हेडर हमने अभी इंपोर्ट किया है ये पूरी वेबसाइट पे हर जगह दिखाई दे। देन सेव एंड क्लोज कर देंगे। इसके बाद अपने इस पेज को एक बार रिफ्रेश करते हैं। ये आप देखो अब कितना बढ़िया सा हेडर हमारा दिखने लग गया। बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो फिर से प्रोडक्ट पेज ओपन हो जाता है। ठीक है, अब एक काम और करते हैं, अगर मैं अपना मेन डोमेन नेम ओपन करता हूँ, ये वाला, ये मेन डोमेन मैंने ओपन किया है, एक बार हार्ड रिफ्रेश कर देता हूँ। देखो मेन डोमेन ओपन करने पे हमारा वो लैंडिंग पेज नहीं आ रहा है, बल्कि जब मैं गार्लिक क्रशर क्लिक करता हूं तभी लैंडिंग पेज आता है। होना तो ऐसा चाहिए ना, जब कोई बंदा मेन डोमेन ओपन करे ये वाला, तब यहां पे आना चाहिए। तो हमें करना क्या, एक छोटी सी सेटिंग करनी होती है। आपको सिंपली सेटिंग्स में जाना है, रीडिंग पे आप क्लिक करोगे। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिया होता है your home page displays your latest post, तो यहाँ पे आपको आई स्टैटिक पेज चूज करना है। अब होम पेज में जाकर के हम उस पेज को चूज करेंगे जिसको हम एज अ होम पेज दिखाना चाहते हैं। तो गार्लिक क्रशर नाम से हमारा वो वाला पेज था, मैंने उसे चूज कर लिया और सेव चेंजेस पे क्लिक कर देते हैं। अब जब मैं इस पेज को हार्ड रिफ्रेश करूंगा तो देखना हमारा गार्लिक क्रशर वाला लैंडिंग पेज दिखाई देगा। ये कैश मेमोरी का इशू है, एक बार क्लियर कर देते हैं कैश। ये देखो ये हमारा मेन डोमेन ओपन है और देखो ये हमारा लैंडिंग पेज भी आ गया। ठीक है, तो इस तरह से आप इजीली लैंडिंग पेज को डिजाइन कर सकते हो एक क्लिक में और अपने हिसाब से कंटेंट वगैरह चेंज कर लेना। अभी हमारा फुटर रह गया। फुटर यानी सबसे नीचे वाला जो पोर्शन है इसे फुटर कहते हैं, इसे भी हमें इंपोर्ट करना है। तो इसका भी टेम्पलेट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। वापस वर्डप्रेस में जाते हैं और यहाँ पे फिर से टेम्पलेट्स में आपको थीम बिल्डर पे क्लिक करना है। अब इस बार हमें फुटर क्रिएट करना है, तो आप फुटर यहाँ पे चूज करोगे, फिर से एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी। आपको मिलेगा ये इंपोर्ट वाला ऑप्शन, इस पे क्लिक कीजिए। देन सेलेक्ट फाइल पे जाना है और ये रहा फुटर वाला टेम्पलेट, ये भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। सिंपली ओपन या अपलोड करेंगे। इसके बाद फुटर कहाँ गया, ये रहा फुटर, आप इंसर्ट कर दो। एक क्लिक के अंदर आपका फुटर भी रेडी हो जाएगा। फिर अपने हिसाब से आप उसे एडिट कर सकते हो। देखो फुटर मैंने यहाँ पुट कर दिया है। डिस्क्लेमर आप एज इट इज यही वाला छोड़ सकते हो, बाकी यहाँ पे लिंक वगैरह आपको अपडेट करने होंगे। जैसे एक बार क्लिक करते हैं इस पर, मान लो मुझे प्राइवेसी पॉलिसी पेज का लिंक अपडेट करना है, तो यहाँ पे देखो प्राइवेसी पॉलिसी आ गया। जब मैंने इस पर क्लिक किया, एक बार इसको एक्सपेंड कर लो, इस बॉक्स के अंदर आप प्राइवेसी पॉलिसी पेज का लिंक पुट कर सकते हो। तो वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। अभी राइट नाउ यहाँ पे जो प्राइवेसी पॉलिसी वाला पेज है ना, ये पब्लिश्ड नहीं है, ड्राफ्ट दिखा रहा है। इसे पब्लिश कैसे करते हैं, क्विक एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टेटस ड्राफ्ट है, आप पब्लिश्ड कर दो और अपडेट कर दो।
तो अब ये पेज पब्लिश हो गया है। व्यू पे राइट क्लिक करना और कॉपी लिंक एड्रेस कर देना, ठीक है। देन यहाँ पे आएंगे और इस लिंक को हम इसमें पेस्ट कर देते हैं। इसी तरह से टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज हमने पहले बना लिया, उसका लिंक बस हमें चाहिए। तो लिंक कहाँ से मिलेगा? टर्म्स एंड कंडीशंस ये रहा, ऑलरेडी पब्लिश्ड है, इसके अगर ड्राफ्ट नहीं लिखा है मतलब ये पेज पब्लिश है। व्यू पे राइट क्लिक करो, कॉपी लिंक एड्रेस करना है, कॉपी मत करना, कॉपी लिंक एड्रेस करना होता है। सिंपली वापस जाओगे एलिमेंटर पे और लिंक यहाँ पे पेस्ट कर दो इस तरह से। तो एक एक करके आप सारे पेजेस के लिंक यहाँ पेस्ट करते जाओगे और अगर आपको एड्रेस वगैरह चेंज करना है तो इस पर आप क्लिक कर लेना, यहाँ से आप एड्रेस वगैरह भी अपना चेंज कर सकते हो, जो एडिट करोगे वो सब यहाँ पे दिखने लग जाएगा। देन आफ्टर पब्लिश करना है, फिर से हेडर की तरह ऐड कंडीशन करो, इंक्लूड और एंटायर साइट होना चाहिए, सेव एंड क्लोज पे क्लिक कर दीजिए, दैट्स इट। एक बार फिर से अपने इस फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। ये देखो हमारा हेडर भी आ गया, पूरा पेज भी रेडी है और फुटर भी बन करके आ गया। अगर मैं प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करूंगा तो प्राइवेसी पॉलिसी पेज देखो हमारा ओपन हो गया। हालांकि प्राइवेसी पॉलिसी पेज वर्डप्रेस में अपने आप पहले से बन के आता है, उस पर कंटेंट पहले से ही पड़ा होता है, इसलिए यहाँ पे कंटेंट वगैरह दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना लैंडिंग पेज वगैरह रेडी करते हो। तो हमारे प्लान के हिसाब से हमने सारे काम ऑलमोस्ट कर लिए हैं। Domain hosting, WordPress, WooCommerce, landing page बन गया, थीम प्लगइन इंस्टॉल कर लिया, प्रोडक्ट पेज हमने बना लिया और एसेंशियल पेजेस वगैरह सब कुछ क्रिएट कर लिया है। अब अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप है कि हमें पेमेंट गेटवे साइन अप करना है और एक शिपिंग पार्टनर ढूंढना है जो हमारे प्रोडक्ट्स की डिलीवरी करवाएगा। तो ये सब कुछ हम घर बैठे करेंगे, हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अब ये पेमेंट गेटवे असल में होता क्या है? पेमेंट गेटवे एक थर्ड पार्टी कंपनी होती है जो आपके और आपके कस्टमर के बीच में काम करेगी। जब customer credit card detail, net banking या कोई भी फोन पे या गूगल पे वॉलेट वगैरह यूज करता है, वो पेमेंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में नहीं आती है। Third party payment gateway company के पास ये ऑथराइजेशन होता है कि वो कस्टमर के अकाउंट से पैसा निकाल सके, मतलब उनके बैंक अकाउंट से पैसा चार्ज कर लेते हैं, अपने पास होल्ड करेंगे, कुछ सर्विस फीस काटेंगे और रिमेनिंग अमाउंट आपके अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। कई सारी पेमेंट गेटवे कंपनीज इंडिया में अवेलेबल हैं, जैसे रेजर पे एक काफी रेपुटेड कंपनी है, शायद आपने इसका नाम सुना होगा। तो रेजर पे पेमेंट गेटवे को यूज करना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप free of cost account sign up कर सकते हो। रही बात प्राइसिंग की कि हर ट्रांजैक्शन पे कितना चार्ज करते हैं, तो दो परसेंट का इनका ट्रांजैक्शन फीस रहता है, प्लस अट्ठारह परसेंट जीएसटी लगेगा। मतलब अगर आपने सौ रुपए का प्रोडक्ट बेचा है तो दो रुपए इनका सर्विस चार्ज रहेगा उस ट्रांजैक्शन के ऊपर, प्लस अट्ठारह परसेंट उस पर जीएसटी भी लगेगा। तकरीबन छियानवे से सत्तानवे रुपीज आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट होंगे। तो हर पेमेंट गेटवे कंपनी का अलग अलग चार्ज होता है। रेजर पे का दो परसेंट है। इसी तरह से अगर हम इंस्टामोजो देखें, I N S T A M O J O dot com, Instamojo भी काफ़ी बढ़िया पेमेंट गेटवे कंपनी है। एक बार प्राइसिंग पेज पे जाके देखते हैं कितना चार्ज करते हैं। तो यहाँ पर देखो जीरो रुपीज़ पर ईयर का इनका प्लान शुरू होता है, लेकिन फाइव परसेंट पर ट्रांजैक्शन लेते हैं, प्लस तीन रुपये ट्रांजैक्शन फीस लगेगी। मतलब सौ रुपये का अगर प्रोडक्ट है तो पाँच रुपये इनकी सर्विस फीस है, प्लस तीन रुपये ट्रांजैक्शन फीस लेंगे, मतलब टोटल आठ रुपये अपने पास रखेंगे, नाइन्टी टू रुपीज़ आपको मिलेगा। तो रेजर पे के मुकाबले ही थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ जाता है। इसी तरह से आप पेटीएम पेमेंट गेटवे भी यूज़ कर सकते हो, पेटीएम पेमेंट गेटवे। तो यहाँ पे ये लिंक आ रहा है पेटीएम पेमेंट गेटवे का। हमने कुछ वेबसाइट्स में देखा है कि जब आप पेमेंट वगैरह करते हो तो पेटीएम का ऑप्शन भी आता है, तो आप पेटीएम पेमेंट गेटवे को भी Signup वगैरह कर सकते हो। तो अभी हम एक काम करते हैं, रेजर पे पेमेंट गेटवे को आप Signup कर लेना। इसका पूरा प्रोसेस मैंने इस वीडियो में समझाया हुआ है, कैसे आपको रेजर पे पेमेंट गेटवे अकाउंट को Signup करना होता है, किन किन डॉक्यूमेंट्स की आपको जरूरत पड़ेगी। इस वीडियो का लिंक आपको पूरा डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ये वीडियो जब पूरा कंप्लीट हो जाए तो आप उस वीडियो को जाकर देखिएगा। पेमेंट गेटवे आप Signup कर लेना, बहुत ईजी प्रोसेस है। और अभी रेजर पे ने ऑन बोर्डिंग भी शुरू कर दी है, मतलब अगर आप अप्लाई करोगे और आपका डॉक्यूमेंट सब कुछ सही रहता है तो आपका अकाउंट अप्रूव भी हो जाएगा। तो हमारा अगला स्टेप है कि हमें रेजर पे पेमेंट गेटवे को अपनी वू कॉमर्स वेबसाइट में इंटीग्रेट करना है, मतलब शॉपिंग कार्ट है हमारी वेबसाइट पर, ताकि हम पेमेंट्स रेजर पे के जरिए ले सकें। तो इसके लिए पहले मैं अपनी वेबसाइट में लॉगिन करूंगा। नाउ हमें जाना होगा प्लगइन्स में, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करेंगे और रेजर पे का जो ऑफिशियल प्लगइन है वू कॉमर्स के लिए उसे इंस्टॉल करेंगे। तो आपको सिंपली सर्च प्लगइन में टाइप करना है R A Z O R P A Y Razorpay. So ये फर्स्ट प्लगइन हमारे सामने आ गया बाय टीम रेजर पे। आप सिंपली इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करोगे। सो प्लगइन सक्सेसफुली इंस्टॉल और एक्टिवेट हो गया। अब इस प्लगइन को हमें अपने रेजर पे अकाउंट से कनेक्ट भी तो करवाना पड़ेगा ना, ताकि जो पेमेंट कस्टमर देगा वो हमारे ही रेजर पे अकाउंट में जाए। तो मैं सीधा अपने रेजर पे अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ। सो ये है मेरा रेजर पे का अकाउंट और मैं आ गया हूँ अकाउंट एंड सेटिंग्स वाले पेज पर। यहाँ पर हमें मिलेगा एपीआई की वाला एक ऑप्शन, सिंपली इस पर हमें क्लिक करना होता है। रेजर पे की तरफ से हमें एक एपीआई की मिलती है। उस एपीआई की को हमें अपने वर्डप्रेस वेबसाइट में यहाँ पर सेटिंग्स वाले पेज पे जाके इंटीग्रेट करना होता है, मतलब ऐड करना होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये की आईडी मांग रहा है, की सीक्रेट मांग रहा है। ये दो चीजें जब हम यहाँ पे एंटर कर देंगे ना तो हमारा रेजर पे पेमेंट गेटवे हमारी वेबसाइट से कनेक्ट हो जाएगा। सो, यहाँ इस पेज पर एपीआई की दी होती है, मतलब की आईडी और की सीक्रेट मुझे यहाँ से मिल जाता है। हम सिंपली इस की आईडी और की सीक्रेट को यहाँ से कॉपी करते हैं और अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में हमें पेस्ट करना होता है। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी की आईडी और की सीक्रेट पहले से देखिए पेस्ट कर रखा है। बाकी अदर ऑप्शंस को एज इट इज छोड़ देंगे। मेक श्योर पेमेंट एक्शन आपका ऑथराइज एंड कैप्चर ही होना चाहिए, ताकि आपकी पेमेंट ऑथराइज भी हो जाए और तुरंत कैप्चर भी हो जाए, मतलब कस्टमर की जो पेमेंट होती है। एट लास्ट सेव चेंजेस पे क्लिक करना होगा। सो पेमेंट गेटवे सक्सेसफुली हमारी वू कॉमर्स वेबसाइट में इंटीग्रेट हो चुका है। एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ कैसा इंटरफेस दिखाई देता है। तो मैं सिंपली ऑल प्रोडक्ट्स पे जाऊंगा, ये सीधा एक काम करते हैं, अपने होम पेज पे ही चलते हैं। बाय नाउ पे क्लिक करेंगे, then add to basket, then view basket. Okay, यहाँ पे तीन क्वांटिटी सेलेक्टेड है बाय डिफॉल्ट। मैं सिंपली एक क्वांटिटी कर लेता हूँ। तो चार सौ निन्यानवे रुपये इसका प्राइस दिखा रहा है। प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे। ओके, स्क्रॉल डाउन करते हैं और ये देखो रेजर पे पेमेंट गेटवे का ऑप्शन हमारे सामने आ गया। तो कस्टमर जैसे इस बिलिंग डिटेल फॉर्म को भर देगा उसके बाद रेजर पे के थ्रू वो पेमेंट कर पाएगा। ठीक है, तो हमारा पेमेंट गेटवे का इंटीग्रेशन वाला काम भी हो गया। बाकी पेमेंट गेटवे कैसे Signup करना है वो सारी चीज़ें मैंने इस वाले वीडियो में बता रखी है। इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। अब अगला काम है हमें अपने प्रोडक्ट के लिए एक शिपिंग पार्टनर ढूंढना है। जब ऑर्डर आएगा तो कैसे डिलीवर करवाएंगे। अब आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि यार dropshipping में तो ऐसा होता है कि ऑर्डर मेरे पास आया, वो ड्रॉप शिपर को मैं फॉरवर्ड कर देता हूं और ड्रॉप शिपर ही उसको डिलीवर करवाता है। बिल्कुल सही है, लेकिन इसका इंटरनल एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट क्या है?
जब आपकी वेबसाइट पे ऑर्डर आएगा तो कस्टमर ने आपके ब्रांड का नाम चूज करके आपको ऑर्डर प्लेस किया है। अब भाई हमारी तरह और भी कई सारे लोग होंगे जो शुकन मॉल को एज अ Wholesaler ले करके और dropshipping कर रहे हैं। तो शुकन मॉल किस किस के प्रिंट लेबल को प्रिंट करा करके ऑर्डर डिलीवर करवाएगा? हमें खुद का प्रिंट लेबल जनरेट करना होता है और वो प्रिंट लेबल हम शुकन मॉल वालों को प्रोवाइड करवा देते हैं ताकि वो बॉक्स पे उस शिपिंग लेबल को चिपका करके जो भी एड्रेस कस्टमर का है उस पर वो डिलीवर करवा दें। तो प्रिंट लेबल कैसे जनरेट होगा? हमारा शिपिंग पार्टनर ही उसे जनरेट करके देगा। अब वैसे तो कई सारे शिपिंग पार्टनर्स इंडिया में अवेलेबल हैं, फर्स्ट फ्लाइट भी है, डीटीडीसी भी है, ब्लू डार्ट भी है, ट्रैकॉन भी है, कई सारे और भी हैं। बट ई कॉमर्स इंडस्ट्री में सबसे सही काम करता है Shiprocket. आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी है S H I P R O C K E T dot in, Shiprocket dot in. अब ये Shiprocket क्या है? Shiprocket एक प्लेटफॉर्म है जिनका tie up multiple courier partner से है। मतलब आपको अलग अलग कुरियर पार्टनर के पास जाने की जरूरत नहीं है। इनकी वेबसाइट पे आकर के एक फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट बना लो। अब कोई कस्टमर अगर आपकी वेबसाइट पे ऑर्डर प्लेस करता है तो कस्टमर अपना जो पिन कोड डालेगा ना, उसके हिसाब से Shiprocket खुद दिखा देगा कि उस कस्टमर के एड्रेस पे कौन कौन से शिपिंग पार्टनर्स हैं जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट को डिलीवर करवा सकते हैं। काफी कमाल का ये प्लेटफॉर्म है। अभी मैं आपको इसका लाइव डेमो दिखाऊंगा। तो पहले तो हम ट्राई फॉर फ्री पे क्लिक करते हैं, एक free of cost account create करते हैं। तो यहाँ पर I am a seller selected होना चाहिए क्योंकि आप प्रोडक्ट्स बेचने वाले हो। फेसबुक या जीमेल के थ्रू भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो या इस फॉर्म को आप फिलअप करके भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। मैं सिंपली जीमेल के थ्रू अकाउंट क्रिएट करूंगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर भी वेरीफाई करना होता है, तो मैं सिंपली अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। इसके बाद सेंड वेरिफिकेशन कोड पे क्लिक करेंगे और आपके मोबाइल पे जो भी ओटीपी आया उसे आप फिलअप कर दोगे। ओके, सो मेरा मोबाइल नंबर तो वेरीफाई हो गया। अब हमें यहाँ पे कुछ डिटेल्स और प्रोवाइड करनी होंगी, जैसे कि एड्रेस। अगर आपकी कंपनी रजिस्टर्ड है, यानी आपने अगर फॉर्म वगैरह रजिस्टर करवा रखी है तो उसका एड्रेस आप यहाँ पे डाल दो। अगर आप एज अ इंडिविजुअल सेल करना चाहते हो तो अपने घर का एड्रेस भी यहाँ पे डाल सकते हो जो आपके आधार कार्ड पे पड़ा हुआ है। मैं सिंपली यहाँ पे टाइप कर दूंगा। इसके बाद पिन कोड एंटर करते हैं four eight five zero zero one, जो मेरे सतना का पिन कोड है। According to the pin code ये फील्ड्स अपने आप प्रीफिल हो जाती हैं एंड then next पे क्लिक करेंगे। सेकंड स्टेप है that we have to verify KYC। तो आपके पास डेफिनेटली आधार कार्ड तो होगा। अगर बिजनेस रजिस्टर्ड है तो जीएसटी का सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हो, नहीं रजिस्टर्ड है तो आप आधार कार्ड या पैन कार्ड के थ्रू भी केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। तो मैं simply proceed to verify KYC पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन आते हैं। Please confirm your business type, किस तरह का बिजनेस है। अगर आप इंडिविजुअल हो, आपने कोई बिजनेस रजिस्टर नहीं करवा रखा है, घर से सिर्फ स्टार्ट कर रहे हो dropshipping, तो आप इंडिविजुअल वाला ऑप्शन चूज कर सकते हो। अगर आपने सोल प्रोप्राइटरशिप में अपना बिजनेस रजिस्टर करवा रखा है तो आप इस ऑप्शन को चूज करोगे। कंपनी हो मतलब कोई बड़ी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड वगैरह है तो फिर आप इसे चूज करते हो। हमारे केस में हम इंडिविजुअल चूज करेंगे एंड then next पे क्लिक करते हैं। अब ये एक सेल्फी लेने को कहेगा तो अपनी एक बढ़िया सेल्फी वगैरह अपलोड कर देना। और थर्ड स्टेप में हमें डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना होता है, तो या तो आप आधार कार्ड नंबर यहाँ पे टाइप कर दोगे, थर्टी सेकंड के अंदर अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। और अगर आप आधार कार्ड का फोटो अपलोड करते हो तो इनकी टीम उसको वेरीफाई करेगी, दो से तीन दिन का टाइम लग जाएगा। तो फिलहाल ये वाला ऑप्शन सबसे सही है, फटाफट अकाउंट वेरीफाई करवाते हैं। ओके, Then send OTP पे क्लिक करेंगे, जो मेरा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा। सो, यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारा केवाईसी प्रॉपर तरीके से वेरीफाई हो चुका है। ये मेरा सेल्फी आ गई, देन यहाँ पर केवाईसी स्टेटस दिखा रहा है और सारी डिटेल्स यहाँ पे मुझे मिल जाती हैं। अब इसके बाद हमें जाना होगा डैशबोर्ड पे। तो सिंपली आप पहले होम पे क्लिक करोगे, नाउ स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि add your bank details. In case अगर आपका कस्टमर कैश ऑन डिलीवरी वाला ऑप्शन चूज करता है तो Shiprocket की तरफ से भाई जो बंदा जाएगा कुरियर वाला, वो कस्टमर से कैश कलेक्ट करेगा, तो वो कैश वाला जो अमाउंट है वो तो Shiprocket के पास आ जाएगा। तो ये लोग आपके बैंक अकाउंट में उस अमाउंट को डिपॉजिट करवाते हैं, इसलिए आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे प्रोवाइड करनी होती हैं। तो इसको तो बाद में फिलअप कर लूंगा। अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप यहाँ पे एंटर कर दोगे। Then customize your tracking page, एक बार इसको ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे आपको न्यू टैब में जाना है। आप एक वाइट लेबल ट्रैकिंग पेज भी बना सकते हो, मतलब जब कुरियर डिलीवर होगा तो जो ट्रैकिंग डिटेल्स होती है ना, कस्टमर एक स्पेसिफिक पेज पे जा करके अपने ऑर्डर को ट्रैक कर सकता है और वो बिल्कुल वाइट लेबल्ड रहेगा। तो यहाँ पे जितनी भी डिटेल्स मांगी जाती हैं, जैसे कंपनी का लोगो है, आपने प्राइवेसी पॉलिसी पेज जो बना रखा है उसका लिंक आप यहाँ पे टाइप कर दोगे, कोई सपोर्ट नंबर है अगर आपके पास वो आप यहाँ पे टाइप कर देना, सपोर्ट ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पे टाइप कर देना और सेव पे क्लिक कर दोगे तो आपका एक कस्टम ट्रैकिंग पेज बन जाता है। प्रीव्यू मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया है प्रीव्यू ट्रैकिंग पेज, एक बार क्लिक करते हैं तो अभी राइट ना कुछ इस तरह का पेज देखो दिखाई देता है और सबसे टॉप पे देखो मेरा नाम भी लिख करके आ रहा है। तो अभी तो नीचे लिखा है पावर्ड बाय Shiprocket, क्योंकि मैं फ्री प्लान इनका यूज कर रहा हूँ। जब हम Shiprocket का प्रीमियम प्लान यूज करेंगे तो पूरा व्हाइट लेबल ट्रैकिंग पेज बन जाता है। फिलहाल अभी इसकी इतनी जरूरत नहीं है, क्लोज कर देते हैं इस पेज को। अब हमें Shiprocket को अपनी वूकॉमर्स वेबसाइट के थ्रू कनेक्ट भी करवाना है। तो कैसे कनेक्शन होता है, आपको सिंपली Shiprocket में यहाँ पे जाना होगा सेटअप एंड मैनेज पर। इसके बाद आपको चैनल्स पे क्लिक करना है। एक डिफॉल्ट चैनल पहले से ही बना होता है जो कि ऑलरेडी ऑथेंटिकेटेड है, स्टेटस भी ऑन है। देन यहाँ पे ऐड न्यू चैनल पे आप क्लिक करोगे तो ये आपसे पूछेगा किस प्लेटफॉर्म के ऊपर आप इसे इंटीग्रेट करवाना चाहते हो। तो हम यहाँ पे चूज करेंगे वूकॉमर्स, सिंपली आप ऐड पे क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पर अपना स्टोर यूआरएल प्रोवाइड करने से पहले आपको अपने वूकॉमर्स वेबसाइट में Shiprocket का प्लगइन इंस्टॉल करना होगा ताकि हम Shiprocket अकाउंट को अपने वूकॉमर्स वेबसाइट से कनेक्ट करवा सकें, जैसा हमने पेमेंट गेटवे के केस में किया था। आपको वूकॉमर्स स्टोर पे जाना है, प्लगइन्स पे आप जाओगे, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करोगे। नाउ सर्च बॉक्स में हमें फाइंड आउट करना है S H I P R O C K A T, Shiprocket. By the way, अगर आपको ये वीडियो अभी तक पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। सबसे पहला प्लगइन है Shiprocket, आप सिंपली इंस्टॉल करके इस प्लगइन को एक्टिवेट करो। मीनवाइल ये प्लगइन इंस्टॉल हो रहा है। अगर आप free of cost SEO tools use करना चाहते हो, free of cost keyword research tool है, साइट मैप्स वाला टूल है, तो आप मेरी ऑफिशियल वेबसाइट wittyrank dot com पे जा करके इन टूल्स को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। इस साइट को मैंने डेवलप किया है सिर्फ उन बिगिनर्स के लिए जिनके पास कीवर्ड रिसर्च टूल्स में पैसे इन्वेस्ट करने के लिए नहीं है और free of cost keyword research वगैरह करना चाहते हैं। और आने वाले टाइम में और भी अच्छे एसईओ टूल्स मैं इस साइट में ऐड करता जाऊंगा। तो मेक श्योर वेबसाइट को जाके गूगल पे सर्च कीजिए विटी रैंक, या आप ऐसा कुछ टाइप कर सकते हो keyword research tool witty rank. तो इस वेबसाइट पे जाकर के आप काफी सारे टूल्स को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर पाओगे।
वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। प्लगइन हमारा इंस्टॉल हो गया, अब इसे एक्टिवेट कर लेते हैं। तो Shiprocket प्लगइन भी हमारा एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको वू कॉमर्स में सेटिंग्स में जाना होता है, हमें फाइंड आउट करना है Shiprocket की सेटिंग्स कहाँ पे अवेलेबल हैं। तो आपको जाना होगा शिपिंग वाले टैब पर और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा Shiprocket ऐप कॉन्फ़िगरेशन। पहले आप इनेबल कर दोगे रियल टाइम रेट्स को, इसके बाद कंपनी नेम फिलअप कर देना। अब हो सकता है आपने as a individual Shiprocket के ऊपर अकाउंट क्रिएट किया है तो आप अपना नाम यहाँ पे फिलअप कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे नाम फिलअप कर देता हूँ Saddam Kassim, और यहाँ पे भी मुझे नाम फिलअप करना होगा Saddam Kassim, और अपना मोबाइल नंबर हम यहाँ पे एंटर कर देंगे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। देन आफ्टर हमें इस बटन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे मैसेज आ गया Shiprocket account linked successfully. ऐसा क्यों हो गया? क्योंकि ऑलरेडी इस ब्राउजर में पहले से ही मैं Shiprocket अकाउंट में लॉग्ड इन हूँ, तो इसने अपने आप मेरा अकाउंट वेरीफाई कर लिया, अकाउंट लिंक भी हो चुका है। ओके कर देंगे तो यहाँ पर देखो इंटीग्रेशन आईडी आ जाती है, अपने आप क्रिएट हो जाती है। देन आफ्टर आपको स्क्रॉल डाउन करना होता है। अब यहाँ पर दिया है fall back rate title, fall back shipping rate. ये क्या चीज़ है? इन केस अगर Shiprocket का सर्वर कभी डाउन हो गया, उसके कोरियर पार्टनर्स के ऑप्शन कस्टमर को नहीं दिखाई देते हैं, तो बाय डिफॉल्ट क्या शिपिंग फीस कस्टमर के अकाउंट पे या उसके ऑर्डर पे अप्लाई होगी, वो अमाउंट यहाँ पे पड़ा हुआ है। बाय डिफॉल्ट फोर्टी रुपीज अप्लाई हो जाएगा अगर Shiprocket किसी भी सर्वर इशू की वजह से या कोई भी बेसिक इशू की वजह से काम नहीं करता है तो। तो आप यहाँ पे अपना खुद का भी प्राइस सेट कर सकते हो, जो फॉल बैक प्राइस वगैरह रहेगा। जैसे मैं यहाँ पे फिफ्टी सेट कर देता हूँ, तो मान लो अगर Shiprocket का जो कुरियर पार्टनर है उसका शिपिंग प्राइस कस्टमर को नहीं दिखता है तो भाई कम से कम पचास रुपये शिपिंग प्राइस तो अप्लाई हो ही जाना चाहिए। देन आफ्टर इस ऑप्शन को इनेबल करने की हमें जरूरत नहीं है, सिंपली सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। ओके, देन आफ्टर आपको जाना होगा एडवांस्ड वाले टैब पे और यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा legacy API, let's click on it. इस ऑप्शन को भी आपको इनेबल करना होता है एंड देन सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। सो वू कॉमर्स में जो सेटिंग हमें करनी थी वो हमने कर ली है। अब हम चलते हैं Shiprocket पे। नाउ यहां पर मेक श्योर आपको इस वाले ऑप्शन पे जाना होता है, switch to integrate via legacy API. तो यहाँ पे चैनल का नाम पड़ा हुआ है वू कॉमर्स, इसको एज इट इज छोड़ देंगे। कम्युनिकेशन ब्रांड नेम, जिस भी नाम से आप अपनी वेबसाइट या अपना स्टोर रन कर रहे हो उसका नाम आप यहाँ पे एंटर कर दोगे। इसके बाद सेलर पैनल में हमें अपने स्टोर का यूआरएल पेस्ट कर देना होता है, ये मैंने पेस्ट कर दिया। नाउ अब कंज्यूमर की और कंज्यूमर सीक्रेट, ये दो चीजें हमें कहां से मिलेंगी, इसके लिए हम वापस जाएंगे अपने वू कॉमर्स स्टोर पे। एडवांस्ड में ही आपको देखो यहाँ पे लिगेसी एपीआई से पहले मिलेगा REST API, let's click on it. तो यहाँ पर क्रिएट एन एपीआई की पे आप क्लिक करोगे। देन आफ्टर डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी पुट कर देना, जैसे मैं यहाँ पुट कर देता हूँ Shiprocket kitchen help integration, ऐसा कुछ यहाँ पुट कर देंगे। परमिशन में आपको make sure read and write कर देना है and then generate API key पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर देखो कंज्यूमर की जनरेट हो गई है और कंज्यूमर सीक्रेट भी जनरेट हो गया। एक एक करके दोनों कॉपी करेंगे और उन बॉक्सेस में हम पेस्ट कर देंगे। ऑलराइट, इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन दिया हो पुल ऑर्डर स्टेटस, तो मेक श्योर सिंक्रोनाइजेशन आपका इनेबल होना चाहिए और इस बॉक्स के अंदर आप पुट कर दोगे P R O C E S S I N G processing comma on hyphen होल्ड, ठीक है। ये दोनों चीज़ें ज़रूर आपको पुट कर देना है। इससे होगा क्या असल में, जब कोई भी यूज़र आपकी वेबसाइट पे ऑर्डर प्लेस करेगा तो पहले वो ऑर्डर प्रोसेसिंग में ही जाता है। जैसे ही ऑर्डर प्रोसेसिंग में जाएगा, Shiprocket उस ऑर्डर की सारी डिटेल फेच कर लेगा और आपको यहाँ ऑर्डर्स वाले टैब पे दिखाएगा। तो अब यहाँ से डायरेक्टली उसे शिप करवा सकते हो। अभी मैं आपको आगे करके दिखाऊंगा। फिर स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पर एक दो ऑप्शन और दिए हुए हैं, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हो, हालांकि मैंडेटरी नहीं है। Then save channel and test connection पे क्लिक करेंगे। तो अभी यहाँ पे क्या दिखा रहा है, वू कॉमर्स का ऑथेंटिकेशन देखो फेल दिखा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को सेटअप करने में। हमने सारी सेटिंग प्रॉपर तरीके से कर दी है। बार बार अगर आप इस पेज को रिफ्रेश करके देखोगे ना तो ऑथेंटिकेशन आपका सक्सेसफुल प्रोसेस हो भी जाएगा। अभी थोड़ा टाइम लगेगा वू कॉमर्स को सेटअप होने में। एक चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस की है कि अभी जो हमने नया Shiprocket का अकाउंट क्रिएट किया था, हमारी नई वेबसाइट है, तो वू कॉमर्स को ऑथेंटिकेट होने में काफ़ी टाइम लग रहा था। मेरे पास ऑलरेडी Shiprocket का दूसरा अकाउंट पड़ा हुआ है जो कि एक डमी अकाउंट है, मैंने क्रिएट किया था, और मेरे पास एक डमी वेबसाइट भी थी। तो यहाँ पर मैंने 26 तारीख को एक ऑर्डर प्लेस किया था। ये वाला वो ऑर्डर है, मतलब रैंडमली मैंने की वगैरह प्रेस करके ये नाम पुट कर दिया था, डमी पिन कोड वगैरह डाल दिया, डमी ईमेल वगैरह, फोन नंबर, ठीक है। ये Shiprocket के साथ प्रॉपरली कनेक्टेड है एंड ये वाला वो Shiprocket अकाउंट है। तो जब आपकी वेबसाइट पे कोई भी यूजर ऑर्डर प्लेस करता है तो उस ऑर्डर की सारी डिटेल्स आपको ऑर्डर्स वाले टैब में दिखाई देगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑर्डर नंबर 634 था, ये भी ऑर्डर नंबर 634 था। और यहाँ पर देखो सारी डिटेल पड़ी है, कस्टमर डिटेल जो डमी डिटेल मैंने पुट की हुई थी, प्रोडक्ट क्या था यहाँ पर। फिर यहाँ पे पैकेज डिटेल्स वगैरह है, डायमेंशन होना चाहिए, वेट होना चाहिए, क्या लिख के आ रहा है, इन्फॉर्मेशन मिसिंग। तो एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, जो भी प्रोडक्ट आप अपने वू कॉमर्स स्टोर में क्रिएट कर रहे हो dropshipping के लिए, उसका वेट और डायमेंशन मेंशन करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कोई भी कुरियर कंपनी जो आपके प्रोडक्ट को डिलीवर करवाएगी वो उस प्रोडक्ट का या पैकेज का वेट मेजर करती है, उसका डायमेंशन मेजर करती है, उसके हिसाब से ही कॉस्ट वगैरह कैलकुलेट की जाती है। तो यहाँ पर आपको शिपिंग टैब मिलेगा, इसमें आप जाओगे, यहाँ पर आपको वेट डेफिनेटली पुट करना होता है, मतलब ये केजी में होता है, अगर आधा किलो का है तो 0.5 आप ऐसे पुट कर सकते हो, और लेंथ विद हाइट आपको ज़रूर पुट करनी होती है। फिर आप इस प्रोडक्ट को अपडेट कर दोगे। तो मेक श्योर वेट ज़रूर मेंशन होना चाहिए। देखो इस वाले में वेट हमने पहले मेंशन किया हुआ था, इसलिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिसिंग वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। अब शिपिंग लेबल कैसे जनरेट होता है, जब आपके सारे डिटेल करेक्ट होगी ना, तो यहाँ पे शिप नाउ पे आपको क्लिक करना होता है। अभी हालांकि डमी अकाउंट है तो मेरा यहाँ पे पिकअप एड्रेस भी वेरीफाई नहीं है, बट जब ये सारे डिटेल एकदम सही फिल्ड होंगी तो आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा और यहाँ से शिपिंग लेबल जनरेट हो जाता है। उस शिपिंग लेबल को आपको शुकन मॉल की वेबसाइट पे अपलोड करना होता है, ताकि जो होलसेलर है वो पैकेट के ऊपर शिपिंग लेबल को चिपका करके और कस्टमर को प्रोडक्ट डिलीवर करवा देगा। तो ये पूरा इसका प्रोसेस है। अब बात करते हैं भाई कि सेल्स कैसे निकाली जाएगी। हमारे प्लान के हिसाब से जो हमारा लास्ट स्टेप है वो है drive sales through ad campaigns. तो अब मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि मैं अपने प्रोडक्ट के लिए एड कैंपेन कैसे सेटअप करूं, और हम यहाँ पर लाइव टेस्ट करेंगे कि जब मैं एड कैंपेन क्रिएट करूंगा तो एड कैंपेन क्रिएट करने के 24 घंटे के अंदर कितनी सेल्स हमारे पास आती हैं। एक चीज़ मैंने और नोटिस की है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जो हमारी वेबसाइट है किचन हेल्प डॉट ऑनलाइन, इस पर जो हमारा प्रोडक्ट है उसकी प्राइस हमने कितनी रखी है, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़। शुकन मॉल पे सेम प्रोडक्ट कितने का था, एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम टाइप करते हैं गार्लिक और इसका जो होलसेल प्राइस है वो पचपन रुपये का है, है ना, फिफ्टी फाइव रुपीज़। तो हमने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मार्जिन लिया हुआ है। सेम प्रोडक्ट को मैंने अमेजन पे भी टेस्ट किया था। कहाँ गया अमेजन, ये रहा। और यहाँ पर G A R L I C C R U S H E garlic crusher, तो ये आ गया सेम वो प्रोडक्ट गार्लिक क्रशर। देखो अमेजन पे मैंने चेक किया कि यार सेम प्रोडक्ट ना एक सौ निन्यानवे रुपए का भी लोग बेच रहे हैं, यहाँ पे दो सौ उनतीस रुपए का भी बिक रहा है। मतलब अगर अमेजन पे इतने कम प्राइस में बिक रहा है तो भाई हम dropshipping के जरिए ना इसको चार सौ निन्यानवे में नहीं बेच पाएंगे। इसीलिए मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोला था रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं सीधा चार सौ निन्यानवे रुपये प्राइस रख देता और ऐड चला देता, कभी सेल नहीं आती, क्योंकि ऑलरेडी कॉम्पिटिशन है इसमें, अमेजन पे ये प्रोडक्ट अवेलेबल है। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर एक सौ निन्यानवे का यहाँ पे बिक रहा है और शिपिंग विपिंग कॉस्ट लगा के ढाई सौ रुपए के आसपास पहुंचे कस्टमर को, तो क्यों ना हम भी एक सौ निन्यानवे में ही इस प्रोडक्ट को लिस्ट कर दें या वन एट्टी नाइन में लिस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहां पर हमें छोटा सा अपडेट करना होगा। पहले हम चलते हैं अपने होम पेज पे और इस प्राइस को हम यहाँ पर चेंज करने वाले हैं। ये फोर नाइन्टी नाइन है, इसे हमें करना होगा वन एट्टी नाइन, ठीक है। ये टेस्टिंग अमाउंट में रख देता हूँ वन एट्टी नाइन का, देखते हैं भाई वन एट्टी नाइन में सेल हो जाना चाहिए, सस्ता प्राइस हो गया अब तो ये। और नीचे देखें कहीं और भी प्राइस वगैरह पड़ा हुआ है क्या, यहाँ पे भी देखो लिखा है, तो इसको भी हमें कर देना होगा वन एटी नाइन, ठीक। अभी हमने सिर्फ अपने स्टैटिक पेज के ऊपर ही प्राइस को अपडेट किया है। अब हमें इसे अपडेट करना होगा वू कॉमर्स वाले प्रोडक्ट में जाकर के। तो हम चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में, यहाँ पे प्रोडक्ट्स में आ गए। अब फटाफट प्राइस अपडेट करने के लिए आप क्विक एडिट पे जा सकते हो और यहाँ पर देखो ये प्राइस दिया हो ना, सेल प्राइस, आप यहाँ पे पुट कर दो वन एटी नाइन, अपडेट कर दिया हमने, दैट्स इट, ठीक है। तो हमारे प्रोडक्ट का प्राइस कितना हो गया, वन एट्टी नाइन। अब हमें ऐड क्रिएट करना है। ऐड क्रिएट करने के लिए पहले तो आपके पास ये सारा मटेरियल होना चाहिए, मतलब जो भी हमारे पास इमेजेस वगैरह हैं, फिर से एक बार इसे डाउनलोड कर लेते हैं। तो इन इमेजेस का हम यूज़ करेंगे किस लिए, इमेज ऐड बनाने के लिए और कैरोसेल ऐड बनाने के लिए। और वीडियो ऐड के लिए हमारे पास वो वीडियो होना ज़रूरी है। तो वीडियो हम कहाँ से निकाल सकते हैं, हम सिंपली जाएंगे Minea पर, M I N E A dot com, जहाँ से हमने प्रोडक्ट का रिसर्च किया था, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपली अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। ओके, मैजिक सर्च पे चलते हैं और यहाँ पर हम इमेज को अपलोड कर देंगे। तो हमारी वो इमेज कहाँ गई, आ, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है गार्लिक क्रशर में। तो ये रही वो इमेज, मैं सिंपली इसे ओपन करूँगा। सो ये आ गया वीडियो ऐड, सिंपली क्लिक करेंगे इस पर और इस ऐड को हमें डाउनलोड भी करना होगा। तो यहाँ से हम इस ऐड को डाउनलोड कर लेते हैं। ओके, और मैं इसे भी एक्सट्रैक्ट करूँगा। तो ये हमारा वीडियो ऐड आ गया, ठीक है। अब हम चलते हैं फेसबुक की तरफ। सभी टैब्स को फ़िलहाल बंद करते हैं, बहुत सारे टैब्स यहाँ पे ओपन हो चुके हैं।
अब फेसबुक एड अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, फेसबुक कैंपेन्स वगैरह कैसे क्रिएट करते हैं, उसका पूरा डिटेल वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे पहले ही मिल जाएगा। ये वाला वीडियो है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मैं सीधा अपने एड अकाउंट में लॉगिन करूंगा और एक एड अकाउंट के अंदर जाके हम कैंपेन क्रिएट करेंगे। अब फेसबुक एड रन करने से पहले हम स्ट्रक्चर समझ लेते हैं, एक्चुअल में कैंपेन किस तरह से स्ट्रक्चराइज होता है। तो सबसे पहले चीज़ तो कैंपेन सबसे टॉप पे होता है, इसके अंदर आते हैं एड सेट्स। आप कितने भी एड सेट्स क्रिएट कर सकते हो, that is completely up to you. और हर एक एड सेट के अंदर एड्स क्रिएट होते हैं। एड सेट बेसिकली ग्रुप की तरह हो सकता है। कैंपेन लेवल पे हम बजट सेट करते हैं। जैसे हमारा एक हज़ार रुपए का डेली का बजट है तो कैंपेन लेवल पे हम बजट को सेट कर देंगे। इसे आप एड सेट लेवल पे भी सेट कर सकते हो, बट यहाँ पे हम कैंपेन लेवल पे इसलिए सेट कर रहे हैं ताकि Facebook CBO campaign budget optimization technique की हेल्प से हमारे एड्स को ऑप्टिमाइज कर पाएगा और जो एड बेटर परफॉर्म कर रहा होगा मोस्टली बजट वहीं पे लगा देगा। Then ad set level पे हम ऑडियंस की टारगेटिंग करते हैं, किस कंट्री के ऑडियंस को हमें टारगेट करना है, एज ग्रुप क्या टारगेट करने वाले हैं, जेंडर क्या रहेगा, मेल या फीमेल को टारगेट करना है, उनका इंटरेस्ट क्या रहने वाला है, बिहेवियर क्या रहने वाला है। तो हर तरह की टारगेटिंग की जितनी सेटिंग्स होती हैं वो हम सब एड सेट लेवल पे लगाते हैं। और एड्स में हम एड क्रिएटिव पुट करते हैं। आपका वीडियो एड हो सकता है, आपका इमेज एड हो सकता है, या आप इमेज कैरोसेल वगैरह भी बना सकते हो। तो ये पूरा फेसबुक एड कैंपेन का स्ट्रक्चर होता है। सो मैंने यहाँ पे एक कैंपेन क्रिएट किया है गार्लिक क्रशर कैंपेन नाम से, और ये एक सेल्स कैंपेन है। इसमें मैंने बजट सेट कर दिया है एक हज़ार रुपये पर डे का। यहाँ पर आप देख सकते हो daily budget one thousand rupees. Then इसके अंदर हमने एक एड सेट क्रिएट किया है गार्लिक क्रशर एड सेट। मैंने ज़्यादा एड सेट इसलिए क्रिएट नहीं किए हैं क्योंकि हमारा बजट कम है, सिर्फ एक हज़ार रुपये का बजट है। अगर हम ज़्यादा एड सेट्स क्रिएट कर देंगे तो फिर मेटा या फेसबुक हमारे बजट को सारे एड सेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करेगा, उससे बेटर परफॉर्मेंस नहीं निकल पाएगी। हम ज़्यादा एड सेट तब क्रिएट करना बेटर समझते हैं जब हमारा बजट ज़्यादा हो, जैसे तीन हज़ार चार हज़ार रुपये का पर डे का अगर बजट है तो फिर आप ज़्यादा एड सेट्स पे ट्राई कर सकते हो। देन इस एड सेट के अंदर हमारा कन्वर्जन इवेंट लोकेशन क्या है, वेबसाइट, क्योंकि हमें ऑडियंस को एड पे क्लिक करवा के वेबसाइट पे लेकर के जाना है। पिक्सल मैंने यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर लिया और कन्वर्जन इवेंट रहेगा परचेज। हाँ, अब आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर हो सकता है कि हम फेसबुक पिक्सल कैसे क्रिएट करें और अपनी वर्डप्रेस या किसी भी वेबसाइट में कैसे इंटीग्रेट करते हैं। उसका मैं पूरा एक सेपरेट वीडियो क्रिएट करने वाला हूं। अगर आप चाहते हो कि मैं फेसबुक पिक्सल के ऊपर एक वीडियो क्रिएट करूं तो कॉमेंट में फेसबुक पिक्सल लिख दो। अगर दो सौ से ज्यादा कॉमेंट्स आएंगे तो मैं डेफिनेटली बहुत जल्दी फेसबुक पिक्सल के ऊपर एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो लेकर के आऊंगा। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट डेट दी है भाई कब से एड स्टार्ट होने वाला है, तो आज एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस हो गई है जब मैं इस एड कैंपेन को रन करने वाला हूं। यहां पर मैंने ऑडियंस की टारगेटिंग भी कर ली है। टारगेट लोकेशन क्या रहने वाला है, इंडिया। अट्ठारह से साठ साल के लोगों को मैं ऐड दिखाऊंगा क्योंकि भाई साठ साल के ऊपर जो लोग होंगे वो सीनियर सिटीजन है, हो सकता है वो किचन वगैरह में काम नहीं करते, वो मेरी टारगेट ऑडियंस नहीं हो सकती है। और अट्ठारह साल के नीचे के बच्चे हो सकते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है फेसबुक ना तो अठारह के नीचे ऑडियंस को टारगेट करने का ऑप्शन देता है और ना ही वो मेरी पोटेंशियल ऑडियंस होगी। अट्ठारह साठ साल के बीच के लोग मेरे पोटेंशियल ऑडियंस हो सकते हैं।
यहाँ पर मैंने कुछ इंटरेस्ट वगैरह सेलेक्ट किए हैं, जैसे कि ब्रेकफास्ट सेलेक्ट कर लिया, जो लोग ब्रेकफास्ट वगैरह में इंटरेस्ट रखते हैं, फूडी हैं, स्टे एट होम मॉम यानी जो घर पे रहने वाली मॉम्स वगैरह हैं वो भी मेरे टारगेट ऑडियंस हो सकती है। जो लोग रेसिपीज में इंटरेस्ट रखते हैं, फास्ट फूड में इंटरेस्ट रखते हैं, कुकिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, फूड में इंटरेस्ट रखते हैं, और भी कई सारे इंटरेस्ट हो सकते हैं जिसको मैंने चूज फिलहाल नहीं किया है। ये चार छह मैंने यहाँ पे बस चूज कर रखे हैं, इस पर हम चेक करेंगे हमारा ऐड कैसा परफॉर्म करता है। बाकी जो डिफॉल्ट ऑप्शन है उन्हें मैंने एज इट इज छोड़ दिया है। अब मैंने यहाँ पे तीन ऐड क्रिएट किए हैं। सबसे पहला ऐड कौन सा वाला है, ये एक वीडियो ऐड है। इस ऐड को मैंने कैनवा की हेल्प से थोड़ा सा कस्टमाइज किया है। हमने जो ऐड डाउनलोड किया था Minea से, वो सिर्फ एक वीडियो था, उस पर कोई टेक्स्ट वगैरह नहीं था। इंडिया में मोस्टली लोग चाय वगैरह पीते ही हैं, अदरक वगैरह घिसते ही रहते हैं और मोस्टली हमारे हाथ छिल जाते हैं। तो ये कैची लाइन बेसिकली सीटीआर बढ़ा सकती है हमारे ऐड के ऊपर, है ना। इसके बाद मैंने यहाँ पे फेसबुक का जो पेज हमने क्रिएट कर रखा है वो मैंने चूज कर लिया है। जो फेसबुक की तरफ से मीडिया प्लेसमेंट्स होते हैं, इसने अपने आप ही उस वीडियो को 21 प्लेसमेंट के ऊपर सेट किया हुआ है, जो कि स्टोरीज है, रील्स है, फीड है वगैरह वगैरह जो कुछ भी होता है। देन यहाँ पे मैंने प्राइमरी टेक्स्ट चैट जीपीटी से जनरेट करवा लिया है, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में है। यहाँ पर हेडलाइन मैंने खुद से लिख दी है, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन आ गया। ये ऑर्डर नाउ मैंने यहाँ पे चूज़ किया है। आप अदर ऑप्शंस भी चूज़ कर सकते हो, बट चूंकि ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसे हमें बेचना है तो बाय नाउ से ज़्यादा अच्छा लगता है कि हम ऑर्डर नाउ वाला बटन यहाँ पे रख दें। तो ये ऑर्डर नाउ को जिस तरह से दिखाई देगा। यूआरएल यहाँ पे लगा दिया है किचन हेल्प डॉट ऑनलाइन। जब कोई भी यूजर ऑर्डर नाउ पे क्लिक करेगा तो वो सीधा इस वेबसाइट पे पहुंच जाएगा। बाकी ट्रैकिंग में पिक्सल हमारा प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। इसी तरह से दूसरा ऐड मैंने क्रिएट किया हुआ, ये एक इमेज ऐड है, सिंगल इमेज ऐड है ये, मतलब जो इमेजेस हमने डाउनलोड की थी शुकन मॉल से, तो एक इमेज मैंने यहाँ पे पुट कर दी है। और थर्ड ऐड मैंने क्रिएट किया जो कि इमेज कैरोसेल है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक इमेज कैरोसेल ऐड है, मतलब मल्टीपल इमेजेस का कॉम्बिनेशन। और अभी तक मैंने इस कैंपेन को पब्लिश किया नहीं है, तो अब इसको पब्लिश कर देते हैं। आज एक अप्रैल है, सुबह के ग्यारह बज रहे हैं जिस वक्त मैंने इस कैंपेन को पब्लिश किया हुआ है। अब जैसे ही मेरा ऐड का अप्रूवल मिलेगा, अभी यहाँ पे मुझे ऐड का अप्रूवल नहीं मिला है, जैसे ही हमारा ऐड अप्रूव हो जाएगा हमारे एड्स रन होना शुरू हो जाएंगे और फिर हम देखते हैं कि ऐड अप्रूव होने के बाद पहली सेल हमें कितनी देर में आती है। सो अभी राइट नाउ दो बज के पैंतीस मिनट हो चुके हैं जिस वक्त मैंने अपने फ़ोन को चेक किया है, और बारह बज के सैंतालीस मिनट पर मेरे पास मेल आया हुआ था फेसबुक की तरफ से कि मेरे तीनों ऐड अप्रूव हो गए। यहाँ पर आप देख सकते हो। और एक बार मैं अपना कैंपेन भी दिखा देता हूँ, रिफ्रेश करते हैं इस पेज को। ओके, सो ये है कैंपेन, गार्लिक क्रशर कैंपेन, और अभी राइट नाउ अठारह सौ पच्चीस का रीच गया है, नाइनटीन थर्टी एट का इंप्रेशन गया है, ninety one point zero seven rupees invest हो चुके हैं, सेल अभी तक एक भी नहीं आई है। सो, दोस्तों अभी शाम के चार बज के अड़तीस मिनट हो चुके हैं, एक बार रिफ्रेश कर लूँ, उनतालीस हो गए। और एक बार मैं अपना एड कैंपेन अकाउंट चेक कर लेता हूँ और इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। सो, यहाँ पर मुझे दिख रहा है अमाउंट स्पेंड दो सौ सात रुपये बहत्तर पैसे हो चुका है। रीच भी अच्छी खासी आ गई, तीन हज़ार से ज़्यादा रीच आई है और तीन हज़ार दो सौ सतासी के आसपास का इसमें इंप्रेशन गया है। बट सेल एक भी यहाँ पर अभी ट्रैक नहीं हुई है। कई बार मेटा में डेटा आने में टाइम लग जाता है, मतलब अगर सेल हो भी गई होगी वेबसाइट पर तो यहाँ पर अपडेट होने में टाइम लगता है। एक बार कंफर्म करते हैं इवेंट मैनेजर पे चल करके, तो हम चलेंगे सीधा इवेंट मैनेजर पे और यहाँ पर देखते हैं कि सेल्स दिखा रहा है या नहीं। एटलीस्ट हमें डेटा वगैरह तो यहाँ पे मिल ही जाएगा।
ओके, सो ये रहा हमारा पिक्सल किचन हेल्प ऑनलाइन। देखो अभी ऑन है पिक्सल, ये पिक्सल आईडी है और यहाँ पे शो ऑल इवेंट्स पे क्लिक करते हैं। सो, यहाँ पे लास्ट 25 मिनट्स में 122 पेज व्यू गया है, आठ लोगों ने हमारे प्रोडक्ट पेज पे विजिट करके प्रोडक्ट को देखा है, दो लोगों ने ऐड टू कार्ट किया है और एक सेल हमारी आ चुकी है। एक घंटे पहले ये डेटा अपडेट हुआ था। अभी मेरा जो कैंपेन वाला पेज है वहाँ अपडेट नहीं हुआ है, बट यहाँ पर परचेज आप देख सकते हो एक एड सेट से मेरी सेल निकली है, मतलब एक ऑर्डर आ चुका है। दैट्स रियली नाइस. और इस चीज़ को कंफर्म करते हैं हम वू कॉमर्स स्टोर में चल के, तो वापस हम वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे आ गए, वू कॉमर्स में जाएंगे, ऑर्डर्स पे चेक करेंगे। Here we go. तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है दो घंटे पहले एक सेल आई थी हिरेन प्रजापति की। एक बार इसको ओपन करके देखते हैं। ओके, सो ये ऑर्डर हमें रिसीव हुआ है इटावा से। इनका ईमेल और फ़ोन नंबर तो खैर मैं आपको नहीं दिखाऊंगा। क्रेडिट कार्ड से इन्होंने पेमेंट किया हुआ है और ये रहा वो प्रोडक्ट जो इन्होंने परचेज किया। वन एटी नाइन रुपीज़ का पेमेंट था और शायद शिपिंग फीस मिलाकर टू थर्टी नाइन रुपीज़। सो मतलब ये कैंपेन बनाने का फ़ायदा हुआ, dropshipping करने का फ़ायदा मुझे मिला है। एटलीस्ट एक सेल हमारे पास आ चुकी है, प्लस एक यूज़र हमारी वेबसाइट पर गया है, उसने ऑर्डर को प्लेस करने की कोशिश की बट शायद चेकआउट पेज है पेमेंट प्रोसेस नहीं किया। एटलीस्ट इंटरेस्टेड ऑडियंस तो है हमारे पास। तो पिक्सल धीरे धीरे हमारा डेटा कलेक्ट करता रहेगा और dropshipping करके मतलब सेल्स निकालना मुमकिन है।
तो अभी हो गए हैं शाम के सवा सात और मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार सेल कितनी आई है। तो यहाँ पर दिखा रहा है किचन हेल्प ऑनलाइन में इवेंट्स। पहले इस पेज को एक बार रिफ़्रेश कर लिया जाए। ओके, ऑल राइट, सो यहाँ पर हम देख सकते हैं परचेज दो सेल्स आ चुकी हैं हमारे पास। लास्ट दो घंटे पहले ये अपडेट हुआ है और दो लोगों ने चेकआउट भी इनिशिएट किया। पेज व्यूज़ 136 अब हो चुके हैं, व्यू कंटेंट 11 हो गया और ऐड टू कार्ट तीन लोगों ने किया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रही है।
अब खैर किचन वाला जो प्रोडक्ट है इस पर तो मैं dropshipping डेफिनेटली नहीं करूंगा, लेकिन हाँ आपको सिखाते सिखाते मुझे भी चीज़ समझ में आ गई भाई dropshipping में वाकई पोटेंशियल है अगर सही प्रोडक्ट हम चूज़ करें और सही तरीके से उसको इंप्लीमेंट किया जाए। तो फेसबुक एड कैंपेन के जरिए आप अच्छी खासी सेल्स जनरेट कर सकते हो। और अभी मुझे काफ़ी टाइम तक लगता है वेट करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि अभी मेरे एड कैंपेन का जो डैशबोर्ड है यहाँ पर सेल अभी भी ट्रैक नहीं हुई है। दो सौ तेरह रुपये और सिक्सटी थ्री पैसे खर्च हो चुके हैं। अच्छा, एक रीज़न और भी है जिसकी वजह से यहाँ पर डेटा हमें शो नहीं कर रहा है। जब हम नया नया पिक्सल सेटअप करते हैं तो पिक्सल को कुछ सक्सेसफुल सेल्स चाहिए होती है ट्रैक करके डेटा यहाँ पे दिखाने के लिए। तो मतलब 24 घंटे के अंदर जब तक हमारा हज़ार रुपये का बजट एग्जॉस्ट नहीं हो जाता है, मेरे हिसाब से तीन चार सेल्स हम आराम से इसमें निकाल सकते हैं। और जैसे जैसे हमारा पिक्सल डेटा कलेक्ट करता जाएगा, हमारा एड कैंपेन थोड़ा पुराना हो जाएगा, तो फेसबुक अपने आप हमारे कैंपेन्स को ऑप्टिमाइज करता है पिक्सल के डेटा की हेल्प से और पर सेल कॉस्ट कम होती चली जाती है। तो I hope आपको समझ में आया होगा dropshipping किस तरह से करनी है, कैसे प्रोडक्ट को रिसर्च करना है Minea की हेल्प से। होलसेल प्रोडक्ट्स आपको शुकन मॉल डॉट कॉम पे मिल जाएंगे, सभी के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। कोई ऐसी चीज है जो आपको समझ में नहीं आई है, just let me know in the comment section, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।